Hello everyone, welcome back to your channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, स्वागत है आपका अपने ही चैनल billion Education पे। हाजिर हैं आपके Science 2 की कंप्लीट वन शॉट सीरीज लेके। जी हाँ, आज का दिन हम यूटिलाइज करेंगे, पूरा Science 2 आपका खत्म कर देंगे। और मेक श्योर करें कि आप भी इन दिनों को यूटिलाइज करें। 22 तारीख को एग्जाम है, लेकिन मजे से पढ़िए, एंजॉय करके पढ़िए। आज का दिन है, आज के दिन को यूटिलाइज करेंगे, 2 दिन आपके पास रह जाएगा। सो मेक श्योर करें, आराम से बैठे रहो, मैं जो बता रहा हूँ सुनते जाओ, दिमाग एक्सेप्ट करते जाएगा, शांति से रहो। ये हाय जोएल रॉड्रिगस, हाय बच्चों, आ गए हैं सारे। Hi sir, good evening sir. Navneet से स्टडी करूं चलेगा? जी हाँ फैज, नवनीत Science 2 से स्टडी कर लीजिए, लेकिन कॉन्सेप्ट पढ़ के जाइए। Science 2 में सभी को 40 में 40 ठोकना है और उसको दिक्कत भी नहीं आएगी वहां पे। Good evening Aban Khan, good evening to everyone, keep liking. छोड़ दो आज। चलो क्या बोलती पब्लिक, अबान भाई बोल रहे हैं सभी को। सर Science 1 क्यों टाइटल है? अरे बाप रे बाप, अरे विक्स परफेक्ट भाई, Science 2 लिखना था, देखो ये क्या हो गया, इसको तो मैंने ठीक किया था। चलो कोई नहीं, 2 मिनट दीजिए, आ जाइए आ जाइए सारे लोग आ जाइए फटफट से। ये तो बीटी हो गया, अब हो जाएगा ठीक, I hope. चलो Science 1 जोएल रॉड्रिगस कैसे हार्ड कैसे गया बच्चा, हार्ड कैसे गया बच्चा? अरे यार तुम तो अच्छे बच्चे थे, पढ़ता है लड़का ये तो। सर थंबनेल में text, okay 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 okay, हमारे बच्चों को Science 1 चला गया, कोई नहीं, आ जाएंगे, हम अपने बच्चे हैं तो क्या ही दिक्कत है। Hello status gaming, welcome welcome, 21 people watching. चलो हम लोग सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें करेंगे और सारी चीजें का मीनिंग समझ के लेंगे। आराम से ले डाउन, चाय ले लीजिए, अपना वेफर बिस्किट जो करना है, गेम कर रहे हो जो भी रहो, आराम से बैठ जाओ, सुनते रहो मेरी बातों को एज अ प्रवचन, और ये प्रवचन पे मार्क्स मिलेगा।
तो देखो गार्डन में जाते हैं तो कोई छोटा कोई लंबा दिखता है, ठीक है, कोई हम लोग को जिसके बाल देखो बालों भी अलग अलग दिखते हैं, किसी के करली। यहाँ पे लड़की गोरी दिखा दी है, लड़के को काला दिखा दिया हमने, आ, यहाँ पे काला कर दिया, भेदभाव हो गया थोड़ा सा। अब यहाँ पे देखो प्लांट्स के अंदर भी भेदभाव है, एक बटलू एक लंबू प्लांट है, तो ये सब होता रहता है। तो छोटे वाले को श्रब्स बोलते हैं अपन, ये तो सभी को पता है। अब ये देखो चोंच करने की आदत सभी को है, तो इनके चोंच देखो सबके अलग अलग है, beaks are different colour and ये तो ये क्या होता है, height of a body, hair type, complexion, ये आपको डेफिनेशन में लिखना है। Height of a plants, all body feature are biological character, ये मेरे बायोलॉजिकल कैरेक्टर है, जी हाँ, बाहर से यही सब दिखते हैं। सो, और यही जो बॉडी फीचर है प्लांट अपने बेबी के अंदर और हमारे जो सारे एनिमल्स हैं वो दूसरे में ट्रांसफर करते हैं। इससे देखो नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर, इसी से आपके डेफिनेशन बन जाएगी कि क्या होता है हमारा heredity. The body features like height, hair, complexion, ये ट्रांसफर होना from one generation to another generation is called heredity. हो गया। चलिए फट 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 फट। अभी ये न्यूक्लियस होता है, देखो न्यूक्लियस पूरा हम लोग अगर एक सेल लें तो ये साइटोप्लाज्म, ये न्यूक्लियस, उसके अंदर ही कुछ होते हैं क्रोमेटिन फाइबर, अगर वो कंडेंस हो जाए तो वो बन जाते हैं क्रोमोसोम। ओके, और ये सब किसने बताया? वॉल्टर सटन ने बताया था। ये सब एमसीक्यू के क्वेश्चंस हैं, ये सब बच्चों एमसीक्यू के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो वॉल्टर सटन ने और थियोडोर बोरी ने, तो ये लोग ने किसको देखा था? पेयर्ड क्रोमोसोम। आप लोगों को पता होना चाहिए, फिर से रिपीट करता हूँ सारी चीजें। हमें 46 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन एक सेल के अंदर 46, लेकिन हम लोग बोल रहे हैं 23 पेयर होते हैं। और पेयर में जोड़ी देखो सेल के अंदर हमारे क्रोमोसोम में ही है, जोड़ी नेचर में ही है, आपको भी जोड़ी बनानी पड़ेगी। ओके, और ये किसमें ऑब्जर्व किया था? ग्रासहोपर में। किसने? वॉल्टर सटन, थियोडोर बोवरी ने ये पहली बार हमारे क्रोमोसोम को हम लोग को पेयर में देखा था। ओके, <clears throat> अगर क्रोमोसोम को तोड़ दिया जाए तो वो किससे बना होता है? बोलते हैं भैया हमारे डीएनए से। और डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। डी से ध्यान रखना, डीऑक्सी उसका नाम है, तो deoxyribose nucleic acid. Nucleic acid क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर है भैया। आगे अब डीएनए को, क्रोमोसोम को छोटा किया, उसका छोटा सा पार्ट डीएनए, डीएनए का छोटा सा पार्ट जीन होता है। जी हाँ, जीन्स होते हैं ये। अब यही सब बोलते हैं जेनेटिक मटेरियल। अब 1944 में ऑस्टवाल्ड एवरी एंड मैकलीन मैकार्थी ने और कॉलिन ने, कॉलिन मैकलॉइड ने, इन्होंने क्या बोला था? इन ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे हिप्पो हो, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, DNA is a genetic material. DNA genetic material है। जब हम लोग बोल रहे थे बायोलॉजिकल कैरेक्टर आते हैं ना, तो जेनेटिक मतलब क्या, जो जनरेशन से ट्रांसफर हो, किससे हो रहे हैं, वो इन्हीं से हो रहे हैं। डीएनए सबसे बड़ा माना उन लोग ने, लेकिन एक्सेप्ट सम वायरसेस, वायरसेस के अंदर आरएनए होता है। वायरसेस के अंदर क्या होता है, आरएनए। तो ये बोल दिया, तो उनके अंदर नहीं होगा, उनके अंदर आरएनए होगा। तो जीन्स बायोलॉजिकल कैरेक्टर को क्या करते हैं, रियल में यही हम लोग करते हैं, क्योंकि डीएनए में अंदर जीन्स ही तो होते हैं। अब जीन्स देखो क्या होते हैं, कैसे करते हैं। अब जीन्स का इंफॉर्मेशन ये सब आप लोग को समझना है चैप्टर में। ये सब जो अंदर से हम लोग देख रहे हैं, हमारे बॉडी में इस तरह से सारी चीजें जुड़ी हैं, ये केमिकल फॉर्म करते हैं और इसी को बोलते हैं जेनेटिक कोड। जेनेटिक कोड क्या है, ऐसे बहुत सारे जो हमारे कोडॉन है ये ऐसे जुड़े हुए रहते हैं। हमने डीएनए को खोला तो इसके अंदर क्या देखा कि ये भैया ऐसे कोडॉन एक दूसरे के अंदर पॉलीमराइज्ड हैं, जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं, और यही ट्रांसफर हो रहा है एक्चुअली में। ओके, सो जेनेटिक कोड का polymerization, polymerization amino acid that is protein, amino acid के सिंगल पार्ट को प्रोटीन, और यही होता है बायोलॉजिकल कैरेक्टर। जैसे कि मेरे मसल्स ले लेता हूं कि मेरे मसल्स ज्यादा हैं, तो भैया मेरे अंदर ऐसे जेनेटिक कोडिंग हुई है और वो इस तरह से पॉलीमराइज हुए, मतलब एक के बाद एक अरेंज है कि मेरे अंदर स्पेसिफिक अमाइनो एसिड जो मसल बनाने वाले हैं वो ज़्यादा है, तो मेरे अंदर प्रोटीन बिल्टअप भी ज़्यादा है और ये मेरा बायोलॉजिकल कैरेक्टर है। अब यही समझो कि मैं बहुत पतला हूँ, बहुत छोटा सा हूँ, सो ये कैसे छोटा हुआ, क्योंकि जो जेनेटिक कोडिंग है, ये जो अरेंज हुए हैं, ये पॉलीमराइज हो गए एक दूसरे के साथ, इतने ज़्यादा डीप में अरेंज हो गए, अमाइनो एसिड अलग अलग सिक्रीट हो रहे हैं, तो जो ग्रोथ वाले वो कम निकल रहे हैं, इसलिए हम लोग छोटा हूं या फिर लंबा हूं, ऐसे सारी चीजें याद रखना है। ओके, अच्छा, तो जी, जीन्स क्या करते हैं, एक और काम करते हैं, बायोलॉजिकल कैरेक्टर, मेरे जैसा एक और बेबी पैदा करना, ये तो जीन काम कर रहे हैं। जीन और एक काम करते हैं, आपकी बॉडी में जो भी इंपॉर्टेंट प्रोटीन है वो बना के दे देते हैं, लेकिन बीच में एक और आ जाता है आरएनए की मदद से। जब प्रोटीन बनाना है तो आरएनए की मदद, बाकी सब तो ये अकेला ट्रांसफर करना है, मेल फीमेल मिले अगला बेबी आएगा, जेनेटिक कोड ट्रांसफर होगा। लेकिन अगर बात की जाए प्रोटीन बनाने की तो आरएनए की हेल्प लेना होगा, और इसी को बोलते हैं, देखो ये दोनों के बीच में डीएनए जीन्स बोल लो या प्रोटीन के बीच में, बीच में आता है ना ये, तो इसको बोलते हैं ये दोगला है, सेंट्रल डोगमा है, समझ गए, सेंट्रल डोगमा। अब आप लोग समझ जाओगे। अब ये आप लोग के बुक के अंदर है प्रोटीन सिंथेसिस और ये सब करने, लाइनों के बीच में पड़े हुए क्वेश्चन फूट के आ जाते हैं, पट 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 करूंगा, कुछ नहीं। अब डीएनए का देखो, ये जो स्ट्रक्चर था ना दोस्तों, इसी को तोड़ रहा हूं। ये जो ऐसे घुमा हुआ देख रहे हो, ये जो आप लोग लकड़ी एक दूसरे के अंदर ऐसा सोच रहे हो, वो क्या है, इलेवन ट्वेल्थ में जो साइंस लेना बड़ा परेशान होगा अगर ये नहीं तो। ये दो स्ट्रैंड है ऐसे, अब दो स्ट्रैंड में which form the two complementary, इसका साथी है ये।
At the side of this strand is every sugar is attached to nitrogen bases. तो यहाँ पे क्या है दोस्तों, ओहो पेन ले लेता हूँ, पेन लेना भूल गया हूँ, पेन लेता हूँ जल्दी से। आराम से बैठे रहिए, सुनते रहिए बच्चों, लाइक ठोकते रहिए, बहुत मजेदार लेक्चर है ये। ऐसा नहीं है कि आप लोग सिर्फ रट्टा, कितना रट्टा मारोगे आप लोग, समझ के जाओ, सारी चीजें हो जाएंगी। तो इसमें क्या रहते हैं, देखो एक साइड ये है, दूसरे साइड ऐसा ही एक और स्ट्रैंड है, तो ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट अपोजिट है। ओके, तो इसके अंदर क्या देखोगे दोस्तों, एक तो शुगर है, ये पेंटोज शुगर, देखो एक दो तीन चार पांच, पेंटोज शुगर याद रख लेना, फिलिंग द ब्लैंक्स है। और इसके साथ हमारे जो है नाइट्रोजन बेसेस रहते हैं, these are nitrogen bases. तो at every side of this strand sugar is attached to nitrogen bases. तो देखो शुगर अटैच है नाइट्रोजन बेस से, नाइट्रोजन का बेस बनाओ, देखो ये शुगर अटैच है नाइट्रोजन बेस से, शुगर अटैच है नाइट्रोजन बेस से। और ये क्या है सर, पीपी, ये बीच में पीपी क्या कर रहा है, ये फॉस्फेट है, हर एक शुगर को जोड़ता है, शुगर को नीचे वाले से जोड़ता है। अब ये कॉम्प्लीमेंट्री क्या एक दूसरे के साथ ही रहते हैं। There are four types of nitrogen, यही जो देख रहे हैं इसमें चार टाइप होते हैं, मैंने भी चार करके रखा है ध्यान से। एक होता है एडेनिन, दूसरा गुआनिन, तीसरा साइटोसिन एंड चौथा हमारा थाइमिन। अगर हम लोग बोल दें एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन। अब देखो एडेनिन के साथ हमेशा थाइमिन की ही जोड़ी बनती है और गुआनिन के साथ साइटोसिन की ही जोड़ी बनती है। इतना याद रखना, ये सब बुक की लैंग्वेज है, ये बुक में लिखा गया है, छोटी छोटी मगर मोटी बातें, आगे बढ़ जाएंगे हम लोग। ओके, क्या एडेनिन, इतना अच्छा एनिमेशन शायद ही मिलेगा। एडेनिन पार्टनर बनता है हमारे थाइमिन के साथ, गुआनिन पार्टनर बनता है साइटोसिन के साथ। देखो adenine only pairs with thymine, लेकिन कैसे जुड़ता है सर, जोड़ो तो डबल बॉन्ड। अरे आज ही सर पेपर देखे प्लीज याद मत दिलाओ। और गुआनिन और साइटिन कैसे जुड़ते हैं, ट्रिपल बॉन्ड। हो गया, पूरा स्ट्रक्चर बता दिया मैंने। कैसे शुगर होगा सर, उसके नीचे इसी स्ट्रैंड में जो पूरा पीछे बैकबोन बनाता होगा sir, sugar phosphate, sugar phosphate, sugar phosphate, backbone. लेकिन हर एक शुगर सर नाइट्रोजन को भी अटैच है। और सर आपने बताया चार ही टाइप के नाइट्रोजन बेसिस हैं, एक तो बोला एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन। लेकिन सर इसमें भी, इसमें भी क्या है, ये लोग भेदभाव करते हैं, दूसरे किसी बंदे को रूम में नहीं आने देते। जैसे एडेनिन और थाइमिन ही दोस्ती बना के रखे हैं, और गुआनिन और साइटोसिन भी। तो कैसी बॉन्डिंग है इनके बीच में सर, ए और टी के बीच में डबल है, गुआनिन और साइटोसिन के बीच में ट्रिपल है सर। जी हाँ, बस यही बताना, आप लोग इलेवेंथ का नीट का लेक्चर पढ़ रहे हैं, मतलब पढ़ाना नहीं चाहता मैं, जस्ट बता रहा हूं कि ये हो गया। अब इसको जब देखोगे दोस्तों ना, सीढ़ी जैसा लगता है, the structure looks like ladder, ये सच में ऐसा है। तो ये क्या होते हैं, ये ना ट्विस्ट मारते हैं, ये जो स्ट्रैंड हम लोग खोल के दिखा रहे हैं, ये ट्विस्ट मारेंगे, ऐसे ट्विस्ट मारेंगे, ट्विस्ट मारेंगे, खुलेंगे बस। तो अब आता है आप लोग को पूछता है न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है। न्यूक्लियोसाइड साइड और न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं। मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूँ अल्फाबेटिकली पहले कौन आता है? आ, सर एस और टी में देखो यहाँ पे न्यूक्लियो है, न्यूक्लियो है, सिर्फ साइड है उसकी जगह पे टाइड है, साइड की जगह पे सिर्फ टाइड लिखा है बच्चों। तो क्या बोलेंगे, पहले कौन आता है? जी सर अल्फाबेटिकली एस। तो बस हम लोग शुगर और हमारा नाइट्रोजन बेस जो ये लोग थे ये लोग को जोड़ेंगे तो उसको बोलेंगे ना हमारा न्यूक्लियोसाइड है। और उसी में अगर फॉस्फेट जोड़ दें तो न्यूक्लियोसाइड के अंदर अगर एक फॉस्फेट जोड़ दें तो सर न्यूक्लियोटाइड है। फिर से बताता हूँ, शुगर को जोड़ा नाइट्रोजन बेस से, तो इसको बोलना बच्चों ध्यान से, ईमानदारी से सीख के जाओ, आएंगे मार्क्स। फिर से बोल रहा हूँ रात का सेशन ये चलने वाला है, पाँच पाँच तीन चार घंटे पांच घंटे जितना भी लग जाए चलेगा ये सेशन। तो नाइट्रोजन ये हमारा समझो शुगर नाइट्रोजन, तो इसको बोलेंगे सर न्यूक्लियोसाइड है ये। ओके बच्चा न्यूक्लियोसाइड है। अब सर इसी न्यूक्लियोसाइड में अगर थर्ड फॉस्फेट ऐड करते हैं ना सर, इसको न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। नो डाउट अगर एग्जाम में लिख के पूछते हैं शुगर पर nitrogen called as the nucleoside और न्यूक्लियोटाइड, तो सर सिर्फ दो ही चीज ऐड हुए, न्यूक्लियो हमारा नाइट्रोजन और शुगर, तो न्यूक्लियोसाइड बोल देंगे। ठीक है चलो। और इसके अंदर भी देखो एन और एस है, न्यूक्लियोसाइड इसी के अंदर छुपा हुआ है, न्यूक्लियोसाइड लिख देना, खत्म। जितना ट्रिक चाहिए ले लो। देखो और ऐसे तीन के ग्रुप को ये लोग देखो जुड़े, शुगर हमारा नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट एक, शुगर नाइट्रोजन बेस और हमारा फॉस्फेट, शुगर नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट, ऐसे तीन को बोलते हैं, तीन की जोड़ी को, तीन न्यूक्लियोटाइड को एक साथ बोलते हैं कोडॉन। बस यही तो है कोडॉन जी, कुछ और नहीं है, कोडॉन सर यही है जी हाँ। तीन तीन की जोड़ी बना दो, तीन तीन की तिगड़ी, और नीचे वालों का तीन बना दो, ये भी कोडॉन हो जाएगा। Okay, the two strands of DNA are coiled around each other and forming double helix structure. तो देखो ये डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर दिखता है ना, ये देखो, तो ये अपने को डबल हेलिक्स जैसे रखते हैं, हेलिक्स है लेकिन डबल है, तो डबल हेलिक्स जैसा स्ट्रक्चर। अब देखो इसमें ये जो हमारा न्यूक्लियोटाइड है, एक न्यूक्लियोटाइड से दूसरे न्यूक्लियोटाइड के बीच का डिस्टेंस अगर पूछ ले ये, तो इसको बोलते हैं पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर है। तो एक जब एंड से दूसरे एंड, तो एक कंप्लीट हेलिक्स स्ट्रक्चर में इसके 3.4 नैनोमीटर, मतलब कितने न्यूक्लियोटाइड होते हैं, 10 न्यूक्लियोटाइड के बीच में कितना होगा, इसका आंसर भी 3.4 नैनोमीटर। एक कंप्लीट एंड से दूसरे एंड तक सेम जाने के लिए भी 3.4, तो एक पार्ट जो होता है वो कितना 3.4 नैनोमीटर। लेकिन दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में डिफरेंस डिस्टेंस कितना होता है 0.34। इसी को हम लोग क्या करेंगे, 10 से डिवाइड करेंगे तो ये मिल जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखो ऐसे कॉइल होता है वो। अब आ जाते हैं आरएनए पे। RNA is the second important nucleic acid, क्योंकि हम लोग को मैकार्थी भाई ने सब लोगों ने बताया था कि सबसे इंपॉर्टेंट है डीएनए। अब उसके बाद नंबर आता है हमारे आरएनए का, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग को पूछे second most important nucleic acid तो डीएनए बोलेगा, आरएनए बोलेगा, न्यूक्लिक, और हमारे को बोलेगा कि न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लियोटाइड।
अब वहां पे हम लोग को ध्यान रखना है कि भैया सेकंड मोस्ट तो आरएनए सर ने बताया तो सर ही, अरे मतलब आरएनए ही सही है। ये भी किससे बना होता है, इसका भी सेम होता है। देखो शुगर फॉस्फेट का ही बैकबोन है, बैकबोन मतलब जिससे रीढ़ की हड्डी बनती है। देखिए शुगर फॉस्फेट शुगर फॉस्फेट से ही बना हुआ है। ओके, ये भी सेम ही है। और four types of nitrogen bases भी इसमें भी होते हैं, लेकिन एक चेंज है बच्चों, बस थाइमीन के जगह पे यूरासिल होगा। ध्यान रखना, हम लोग क्या बोल रहे थे, हमारे डीएनए के अंदर क्या थे, एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन, थाइमिन, ये चार टाइप के नाइट्रोजन बेस थे। यहां पे आपको थाइमिन नहीं लिखना होगा, यूरासिल लिखना होगा, बस यही पे ट्रिक है। बाकी सब आरएनए का हम लोग बोलेंगे कि सब सेम जैसा डीएनए जैसा ही लगता है सर, लेकिन वो क्या होता है, उसमें थाइमिन नहीं मिलता, यूरासिल बनाता है। ठीक है, देखो next, so the nucleotide is smallest unit of chain of the, तो सबसे छोटा तो न्यूक्लियोटाइड होता है ना, जो शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट से बना है। ओके, अब देखो आपको टाइप पूछेगा, कितने टाइप के, रार राइबोसोमल आरएनए, इसका काम पूरा बताऊंगा। A component of the ribosome performs the function of protein synthesis. जब बॉडी में मेरे को लग रहा है कोई प्रोटीन कम हो रहा है, समझो कि इंसुलिन कम हो रहा है, तो हम लोग का कैसे बनाता है बॉडी सर, ग्रोथ कैसे बना, हार्मोन जो रहते हैं, प्रोटीन्स रहते हैं, वो कैसे बनता है, तो ये राइबोसोम बड़ा काम में आता है। आप लोग हमेशा बोलोगे राइबोसोम इज अ साइट, ये क्वेश्चन फिर से आता है, filling the blanks, MCQ, find the odd man out, इन्हीं के ऊपर बेस रहता है। राइबोसोम क्या होता है, प्रोटीन बनाने की जगह होती है। जब भी मेरी बॉडी में कुछ कम गिरता है, राइबोसोम अपना आर जो इसी का कंपोनेंट है, आर आरएनए को एक्टिवेट करता है। आगे देखेंगे कैसे करता है दोस्तों। तो तीन टाइप के होते हैं। दूसरा बोल रहे हैं हम लोग मैसेंजर। मैसेंजर क्या है, मैसेज ट्रांसफर करने का काम करता है। ये क्या है, जैसे कि मैसेंजर, व्हाट्सएप जैसे मैसेंजर है, सब मैसेज ट्रांसफर करेगा। Carries the information of protein synthesis from genes. Genes क्या होते हैं, डीएनए के छोटे से पार्ट। तो समझो अभी यहाँ पे स्टोरी सुनना, मेरे को लग रहा है इंसुलिन कम है, तो मेरी बॉडी में सिग्नल जाता है एमआरएनए को, बोलता है एमआरएनए बनता है जल्दी से, जो वो कोड है, जो फॉर्मूला है जिससे मैं बनाऊंगा इंसुलिन, उठा के लेके आ, आ, हमारे किसके पास, राइबोसोम के पास, वो बनाएगा। तो एमआरएनए क्या करता है, रोको मत टोको मत, जाता है उधर से, बोलता है इसमें से कौन सा वाला आर, इसमें से कौन सा वाला इंसुलिन का पूरा कोड है, वो कॉपी करता है, वो इंसुलिन का पूरा कोड कॉपी करेगा। तो देखो ये समझो, ये देखो हर एक के अपने से तीन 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 न्यूक्लियोटाइड को क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट कोडॉन, ठीक है, ट्रिपलेट कोडॉन बोलते हैं। तो वो क्या करता है, इन्हीं ट्रिपलेट कोडॉन जितने की जरूरत है उसको कॉपी कर लेता है कि सर मिल चुका है इंसुलिन, तुमने बोला था ना राइबोसोम बनाने को, मैं लेके आ रहा हूं, वो मैसेज लेके जाता है। लेकिन हम लोग बोले तीसरा टाइप, आर राइबोसोम के पास तो खुद का आर आर एन ए है, तो वो तो बाद में यूज होगा। वहीं पे मैसेज वाले ने क्या किया, दिमाग को लगा कि कम है, उसने फट से क्या किया, एमआरएनए को भेजा, को, उसका कॉपी करा लिया कोड, सिर्फ इंसुलिन बनाने का अपने को कॉपी कर लिया। अगला कौन आएगा, टीआरएनए। अब टीआरएनए क्या करता है? According to the message of mRNA carries the amino acid up to the ribosome. तो राइबोसोम इज अ पापा, ये बोलता है बच्चे लोग लेके आओ मेरे पास आर आर एन ए, मैं सब काम करेगा। मैसेज वाले मैसेज लेके आया क्या? टीआरएनए वाले वो जो मैसेज लेके आया है ना, उसको जो जो जरूरत है सामान लाके दे। तो ये एमआरएनए क्या करता है? फॉर्मूला लाता है सिर्फ, टीआरएनए सामान लाता है। और कुक कौन है? राइबोसोम है भाई, राइबोसोम खाना बनाने वाला है पूरा, ठीक है। चलो देखो टीआरएनए ऐसे दिखता है, और यहाँ पे भी यहाँ के ट्रिपलेट कोडॉन, ये देखो ये जो तीन तीन के सेट में कॉपी किया था एमआरएनए, उसको बोले ट्रिपलेट कोडॉन, ओके। और इसने जो, इसने जो किया, ये जो लेके आएगा, ये लेके जो आता है, ये इंग्रेडिएंट लाता है ना, तो इसको बोलते हैं एंटी कोडॉन। सब समझ जाओगे, सिर्फ लॉजिक देखते रहना। चलो अब देखो कैसे अंदर पूरा इमेजिन करो, प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होती है। हम क्या बात कर रहे हैं दोस्तों, प्रोटीन कैसे बनता है, सेंट्रल डोगमा आरएनए कैसे इन्वॉल्व हो रहे हैं, बाकी जेनेटिक तो ट्रांसफर होते ही हैं, वो हम लोग अलग बात कर रहे हैं कि बच्चा बनाओ, आगे बढ़ाओ, दुनिया में अपना वर्चस्व बनाओ, ये सब ठीक है, लेकिन उसके बाद अंदर बॉडी में प्रोटीन भी तो चाहिए, इंसुलिन चाहिए उसको ग्रोथ के लिए, सब प्रोटीन चाहिए, बहुत सारे प्रोटीन हार्मोन भी हैं, सब चाहिए। ये कैसे बनते हैं, वही सीख रहे हैं अपन। तो देखो यहाँ पे सेंटर के न्यू, मतलब ये पूरा सेल है एक आपका, देखो ये पूरा सेल है, ये हमारा सेंट्रल में न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के अंदर ही हमारे पास क्या रहता है, क्रोमोसोम। क्रोमोसोम को तोड़ा तो डीएनए, डीएनए के और छोटे पार्ट को जीन्स बोलते हैं। जी हाँ सर। सो देखो यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, ये यहाँ पे न्यूक्लियस के अंदर, लेकिन पूरा मटेरियल जो प्रोटीन का वो साइटोप्लाज्म के अंदर है, और and can not come out in the cytoplasm where the amino acids are present. तो ये इसके बाहर आ नहीं सकता क्योंकि इसकी, इसकी बाउंड्री है, इसकी लक्ष्मण रेखा है, इसके बाहर नहीं जा सकता ये। तो ये क्या करेगा, कैसे करेंगे इसको, ये तो बाहर मटेरियल है पूरा। तो इसका सोल्यूशन निकालते हैं। mRNA is produced as per the sequence of nucleotides of DNA, तो इसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। जब mRNA कॉपी करता है हमारे पूरे ट्रिपलेट कोडॉन को, तो उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसक्रिप्शन। जी हाँ, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन आप लोग को है ना, तो दिस इज ओनली ट्रांसक्रिप्शन। जो कॉपी करता है mRNA उसी को बोलते हैं, जो डिजायर्ड प्रोटीन के लिए जो भी कोडॉन को कॉपी करता है वो डीएनए पे से, उसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। तो mRNA is produced as per the sequence of nucleotide, जो न्यूक्लियोटाइड चाहिए बनाने के लिए इंसुलिन, वो किया। चलो ये देखो हम लोग किधर किधर घुस रहे हैं। अभी देखो हम लोग सीधा घुस गए न्यूक्लियस के अंदर। अभी देखो ये पूरा था, ऐसे बना था, जोड़ी में रहता था हमारा पूरा पूरा। देखो डबल कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड है, ये पूरा डीएनए का स्टैंड है, इसको मैं ऐसे खड़ा करके दिखाया था वैसे। अब इसके अंदर से, इसके अंदर जो है ना, इसी के अंदर इंसुलिन बनाने का पूरा फॉर्मूला है। तो ये क्या होगा, वहां से स्प्लिट हो जाएगा। स्प्लिट होता है, देखो two strands of DNA separate from each other, separate हो गए, हो गए।
अब इसको बोलते हैं टेम्पलेट स्ट्रैंड। तो यहाँ पे देखो मैसेंजर आरएनए देखो आ रहा है, इसके हिसाब से कॉपी बनाते जा रहा है। देखो जो हो रहा है उसके हिसाब से बनाते जा रहे हैं, देखो बनाते जा रहा है। तो ये अपना मैसेज भी लेके जा रहा है, जो जरूरत वाला सामान है वहां से उठा रहा है। तो sequence of nucleotide in mRNA is being produce, इसके हिसाब से देखो वो कॉम्प्लीमेंट्री लेता है। यहाँ पे ए था तो वो टी लेता है, जी था तो वो सी लेता है, जी था सी था, टी था तो ए लेता है। ध्यान रखना ये खुद उल्टा ले रहा है। ये चीज बच्चों को आती नहीं, और मैं पूछ देता हूँ ट्वेल्थ में तो फिर बोलते हैं सर पढ़ाओ ना आराम से सर, हम लोग भी जिंदगी जीने के लिए आए। बोला हाँ ये बात भी सही है, लेकिन ये समझ लो 10th में ही था आप लोग के। तो इसमें क्या करते हैं, इसका कॉपी करता है लेकिन कॉम्प्लीमेंट्री ले लेता है। Okay, see always is complementary है, ये बच्चों ध्यान रखना, उल्टा रहता है। जैसे देखो पिंक का पिंक ही नहीं लिया, समझ रहे हो, तो मैं तो बोल रहा हूँ एडेनिन समझो गुआनिन समझो, तो एडेनिन का हमारा थाइमिन ले लिया, ठीक है। अभी देखो वो जो कोड लेके आया था, देखो बाहर आ रहा है, कोड लेके देखो बाहर आया, न्यूक्लियस से बाहर निकल गया एमआरएनए कि भाई मैं आ रहा हूं भाई, ओ सलमान भाई आ रहा हूं मैं भाई, निकला वहां से आ गया। अब यहाँ पे इसके पास पूरा मैसेज है, mRNA brings coded message from DNA, लेके आ गया बंदा, लेके आ the codes for amino acid, मतलब प्रोटीन बनाने के लिए थ्री न्यूक्लियोटाइड का जोड़ी बना के रखा है, ट्रिपलेट कोडॉन बोल देते हैं उसको। So each mRNA is made up of thousands of, तो इसमें ऐसे कितने रहते हैं, थाउजेंड्स रहते हैं। ये तो हम दिखाने के लिए इतने दिख रहे हैं, कितना दिखाऊंगा ऐसे तो किलोमीटर में मैं मतलब स्टेशन पहुंच जाऊंगा, लेकिन क्या रहता है, थाउजेंड्स ऑफ ऐसे ट्रिपलेट कोडॉन रहते हैं। अब इसको ट्रिपलेट कोडॉन फॉर, देखो ये पता किया था अरविंद हमारे हरविंद खुराना ने, कैसे हम लोग ना ये फिक्स रहते हैं नंबर में कि ये ये ट्रिपलेट कोडॉन रहे तो यही अमाइनो एसिड है, ऐसे ट्रिपलेट कोडॉन रहे तो ये इंसुलिन है, ऐसे 20 प्रोटीन या अमाइनो एसिड का पस, पता किया था किसने, डॉक्टर हरविंद खुराना ने, और इनको नोबेल प्राइज मिला था 1968 में। इंडिया के थे इसलिए हम लोग प्राउड थे। As per the message on mRNA, देखो ये जाता है यहाँ पे, देखो ribosome in the cytoplasm mRNA binds to ribosome, ये आता है पापा के पास, शेफ के पास, बोलता है उनकी गोदी में जाके बैठ जाता है, उनकी गोदी में जाके बैठ गया। अब क्या करेगा पापा, पापा के पास भी तो सामान नहीं है। पापा देखो बोलते हैं for this amino acids are supplied by tRNA. So tRNA के ये एंड पे अमाइनो एसिड रहता है, ध्यान से, ये अमाइनो एसिड रहता है, वो इसके अकॉर्डिंग जो पहले यहाँ पे कॉपी करता है कि बंदे ने लाया क्या है, और ये इसको कॉपी करके उसी के हिसाब से एक प्रोटीन का एक अमाइनो एसिड लेके आता है। देखो एंटीकोडॉन, तो एंटीकोडॉन हो गया। देखो ध्यान से बच्चा, अभी ट्रिक देखना, समझो मेरे पास यहाँ पे ब्लैक पेन से लिखता हूँ, लॉजिक देखना, आप लोग बोलेंगे सर सही जबरदस्त गजब धुआं धुआं हो गए। समझो ए था, सी था, टी था और जी लेता हूं, तो एमआरएनए ने क्या लिया होगा, सामने उठा के लाया होगा, इस ए के बदले टी लाया होगा।
देखो ध्यान से, इसके बदले टी लाया होगा, इसके बदले जी, इसके बदले ए, इसके बदले सी। ये एमआरएनए लेके गया। अब ये क्या करता है, ये हमारा डीएनए के ऊपर था प्रोटीन वाला जो चाहिए था, एमआरएनए ने ये लेके गया। अब टीआरएनए को बोलते हैं, ये भी इसका एंटी है, तो टीआरएनए सामने क्या प्रोवाइड करता है इसके लिए, ए, यहाँ पे सी, यहाँ पे वापस से टी और यहाँ पे जी। तो ये देखो ये, ये सब के हिसाब से प्रोटीन लाता है। आप देख रहे हो जो डीएनए ने कोड दिया था वही ट्रांसफर हुआ, समझे जी हाँ, मजेदार चीज है यार। तो देखो ये कॉम्प्लीमेंट्री, ये एमआरएनए का भी कॉम्प्लीमेंट्री, डीएनए का कॉम्प्लीमेंट्री एमआरएनए उठाया, एमआरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री किसने उठाया, टीआरएनए ने उठाया कोडॉन में। लेकिन उसके यहाँ पे नीचे कोडॉन उठे, देखो यहाँ पे कोडॉन उठाता है, लेकिन पीछे साइड पे अपना क्या उठा के लाता है, अमाइनो एसिड, और यही अमाइनो एसिड जुड़ते जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो दिस इज जब हमारा क्या करता है, कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस फॉर्म करता है कोडॉन का, जब हम लोग क्या करते हैं कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस, एंटी कोडॉन आता है, इसी को बोलते हैं हम लोग ट्रांसलेशन कर रहा है, उसकी भाषा समझ रहा है, समझे। ट्रांसलेशन किसका हुआ, जो डीएनए का कोड लैंग्वेज था उसको समझा उसने, this why that is called as a translation. अब नहीं भूलोगे आप लोग। ट्रांसक्रिप्शन क्या था, अरे उसने चुप मार के कोड कॉपी किया एमआरएनए ने। अब ट्रांसलेशन क्या होगा, उसके कोड को समझ लिया बंदे ने, कोडर है ये टीआरएनए, समझे, तो इसी को बोलेंगे ट्रांसलेशन। अब the amino acid brought by tRNA are bonded together. तो टीआरएनए क्या करता है, इसके हिसाब से जो इसने लाया था इसका पहले अपोजिट वाला एंटी हमारा कोडॉन लेता है और उसके हिसाब से प्रोटीन उठाता है और उधर अपने पीछे लेके आता है। ऐसे हर की, हर एक तीन स्टैंड के लिए एंटी कोडॉन और उसके साथ का क्या प्रोटीन बनता है वो ले, अरे अमाइनो एसिड लेके आता है। देखो अब धीरे धीरे जुड़ते जाएंगे, ये देखो ध्यान से देखो, अब अगला आया एक और लेके आया, इसके हिसाब से देखो उसने बाइंड किया और ये जुड़ जाएगा। पापा काम कर रहे हैं, राइबोसोम, ये जो दिख रहा है राइबोसोम, ये सब काम करवा रहे हैं अपने अंदर, और राइबोसोम कीप्स ऑन मूविंग। इसमें देखो राइबोसोम कीप्स ऑन मूविंग, देखो मूव हो रहा है from one end to another end, and this is called as a translocation. Location change किया ना, पहले इधर था अब इधर आ गया, ट्रांसलोकेशन हो गया। तो ट्रांसक्रिप्शन जब एमआरएनए ने कॉपी किया कोड को प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, ट्रांसलेशन जब एंटीकोडॉन उठा के ले लिया, कॉम्प्लीमेंट्री जो कोडॉन थे ले लिया टीआरएनए ने, लैंग्वेज कोड समझ लिया। अब ये क्या कर रहा है, लोकेशन चेंज कर रहा है, आ, इसमें आगे आगे जा रहा है। देखो ऐसे आते रहेंगे टीआरएनए और वो ऊपर वाला प्रोटीन बाइंड होता रहेगा और वो आगे मूव होता रहेगा ताकि और भी स्टैंड को रीड करूं। और ऐसे करते करते देखो ये प्रोटीन बन रही है आपकी। अब ये प्रोटीन है, long chain of amino acid is protein, such many polypeptide chains. ऐसा क्या होता है, लोग जुड़ते हैं और थ्री डी स्ट्रक्चर बनाते हैं ऐसा कॉम्प्लीमेंट्री, और इसको बोल देते हैं कॉम्प्लेक्स प्रोटीन।
सो, ये सब था प्रोटीन का स्ट्रक्चर। देखो बॉडी वेरियस बहुत सारे फंक्शन हमारे बॉडी में करता है, हर एक चीज प्रोटीन से चलता है। प्रोटीन को बोलते हैं building block of the body. हर एक ऑर्गन, हर एक चीज मेरी बॉडी में, मेरे जो कान ऐसे हैं, जो मेरे बाइसेप ट्राइसेप ऐसे हैं, सब प्रोटीन के वजह से चल रहे हैं। Protein in the sense muscle के प्रोटीन नहीं, हर एक हार्मोन, हर एक लेयर प्रोटीन है, इसको बोलते हैं बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक। खत्म हो गया दोस्तों, मजा आया क्या सभी को? मजा आया क्या? चलो हो गया, ये हमारा खत्म। ओके, 19 से French genetic Francois Jacob and Jacques Monod proposed a model for process of protein synthesis inside the bacteria, ठीक है, with the help of bacterial cells. तो इनका नाम आएगा, तो ये लोग ने मॉडल बनाया था प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होता है, ये जो हम लोग पढ़े ये लोग बता रहे थे। तो कौन? Francois Jacob and Jacques Monod, इन्होंने किसको पढ़ा था? अरे हमारे बैक्टीरियल सेल को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Uh, it helped to uncover the genetic code hidden in DNA, thereby uh, technology recombination DNA technology emerged. अब देखो डीएनए टेक्नोलॉजी क्या बच्चों, आगे मैं वापस सेल बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ाऊंगा, अभी बता रहा हूँ क्योंकि लेक्चर लंबा होने वाला, प्लीज समझ के जाओ, क्योंकि हमारी ऑडियंस मैं जानता हूँ आ, इतना पेशेंस रहेगा क्योंकि तीन दिन छुट्टी है, फिर भी हम लोग को लगता है कि सर फ्री में कुछ आराम से मिल जाए तो भी मजा। पढ़ लो बच्चों थोड़ा सा, मेरे पे ही थोड़ा सा ये कर लो, आ, बोलते हैं, लेकिन पढ़ लो, कहीं और से भी पढ़ो पढ़ो लेकिन पढ़ लो, कैसे भी जो भी रहे, भाई पढ़ा रहा है किसी यूट्यूब पे और कोई पढ़ा रहा है, पढ़ो, लेकिन थोड़ा सा एक दो दिन पढ़ लो, बाकी आराम करना, जितना घूमना है घूमना, ठीक है, आराम से सिर्फ। तो सुनो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होती है मालूम है? समझो मैं थोड़ा ढीला हूं, वो तो कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर, अरे रियल में सुनो ना, समझो मतलब मैं ढीला हूं दौड़ने में, मैं दौड़ नहीं पाता तेजी से, लेकिन मुझे आशा है कि मेरे पास पैसा खूब है, पैसे की कमी नहीं, पड़े पड़े जंग लग रहे हैं, काहे पड़ी जा रही है उन पे, काहे पड़ी जा रही है। तो मैं बोलता हूँ यार पैसा बहुत है, लेकिन यार मेरे को उसेन बोल्ट जैसा दौड़ना है। तो क्या करते हैं मालूम है? अब देखो कैसे दिमाग लगेगा, आज से आप लोग भी बोलोगे मैं पप्पा फाड़ू टेक्नोलॉजी, अपने पप्पा मम्मी को बताया फाड़ू टेक्नोलॉजी बताता हूँ कि मैं उसेन बोल्ट कैसे बन सकता हूँ। सुनो अब क्या करेंगे हम लोग, ये जो टेक्नोलॉजी, जैसे हम लोग को तो मालूम है हर एक प्रोटीन हर एक चीज के बारे में डीएनए में कोड है। अगर मेरे को पता चल जाए उसेन बोल्ट इतना तेज क्यों डरता है, उसका एक कोड पता चल गया कि अरे सर इसके अंदर ये कोड है, ये कोड सर जिसके अंदर रहता है वो बहुत तेज दौड़ता है। मैं बोलूंगा ओ भाई ये कोड है, तो मैं क्या बोलूंगा, सुनो अब मैं तो रहा दौड़ने से, मेरा बच्चा जो आएगा वो उसेन बोल्ट का पापा बनेगा फुसन बोल्ट, ठीक है। तो वो क्या बनेगा, फुजैन बोल्ट बना, तो वो उसको क्या करूंगा, वो जो कोड है उसके सेल के अंदर जो है तोड़ के डाल दूंगा, तब जब वो पेट में ही रहेगा, बड़ा होगा ना, वो क्या होगा, कोड मल्टीप्लाई हो रहा है, प्रोटीन बनते जा रहा है, और फ्यूचर में वो क्या बनेगा, उसेन बोल्ट।
This is called a recombinant DNA technology. Recombine कर रहे हैं सारी चीजों को, वापस से फेरबदल कर रहे हैं। आपके एंटीबायोटिक्स इसी से बनते हैं। बैक्टीरिया क्या होते हैं, एंटीबायोटिक क्या होता है? मैं एक बैक्टीरिया, मेरे सामने वाला बैक्टीरिया, मैं ऐसा केमिकल छोड़ता हूँ कि मेरे से वो सामने वाला डर जाता है। उधर थर्ड बैठा आप लोग जैसा साइंटिस्ट जो बोलता है अरे बाप रे बाप इसने कुछ छोड़ा, वो मर गया बैक्टीरिया। वो बैक्टीरिया हम लोग को, ह्यूमन को भी बहुत परेशान करता है। ये बंदे ने केमिकल क्या छोड़ा, वो बंदे ने केमिकल पकड़ा लैब में, बोलता है ये बना बना ये मस्त चीज है, बनाया लैब में, उसको बोला ये एंटीबायोटिक है, ये जब भी बैक्टीरिया है खाओ इसको, ये मर जाएगा। सोचो ये सब R DNA technology, recombinant DNA technology है। ओके चलो चलो sir, super chat, okay okay super chat, thank you. Status gaming नहीं दिया होगा यार, बंदे को फेमस कर दो यार, उसको देखने दो, मेरे से भी ज्यादा उसको आगे बढ़ने दो यार बेचारा। मॉर्टल पबजी लाइट, अरे बाप रे बाप, मॉर्टल पबजी लाइट ने भाई, पाटिल भाई हैं ये, Jayesh Patil, thank you so much. ये मजा आया कि नहीं आया जान के? सोचो हर एक चीज ऐसे होगी फ्यूचर में, सब पता चल गया, आइंस्टाइन पैदा होगा धरती पे। हर बंदा आपको ऐसे बाजार में जैसे भाजी बिकती है ना, डॉक्टर ऑप्शन देंगे क्या उसेन बोल्ट बनाना है, क्या आइंस्टाइन बनाना है, या सीधा पीएम मोदी बनाना है, क्या बनाना है आपको जल्दी बताओ, मेरे पास कोड है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी है, समझे? यस सर, चलो खत्म हो जाता है, ये सब हमारे काम में आएगा। तो इससे काम क्या होता है, देखो मैंने थोड़ा खराब मतलब वो बताया कि उसेन बोल्ट अच्छे लोग को अच्छा कैसे, लेकिन कुछ बच्चों के साथ देखो थोड़ी सी बीमारी रहती है, जैसे कि उनके बच्चों से डाउन सिंड्रोम रहता है, यहाँ पे नहीं रहती है, तो उनका ना बचपन में पता चल जाता है। क्यों? क्योंकि देखो ऑब्जर्वर बैठा है, डॉक्टर बैठा है, उसको हिसाब से सब कोड ऐसे होना चाहिए। अरे इसका कोड में गड़बड़ है, ये भाई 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 जल्दी जल्दी उसको ठीक करो ठीक करो, तो बच्चा जो है आगे इसको या तो पैर नहीं रहेंगे, हाथ नहीं रहेंगे, कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी इसको, तो इसको ठीक कर देंगे। तो बच्चा जब भी रहेगा, जब एकदम एम्ब्रियो स्टेज पे जेनेटिक्स मतलब हमारे एम्ब्रियो जाइगोट स्टेज पे रहेगा, उसके अंदर चेंजेस कर देंगे चीज के अंदर और वो बच्चा ठीक पैदा होगा। तो इसका डायग्नोसिस भी करना, क्योंकि मेरे को कोड पता है, उसका ट्रीटमेंट भी करना, और प्रिवेंशन करना कि क्योंकि मालूम पड़ता है हार्ट क्यों खराब होता है, बोलते हैं अरे भैया इसका डीएनए का सीक्वेंस ना ऐसे ऐसे हो जाता है ना तो हार्ट खराब हो जाता है, तो जब ऐसे ऐसे है तो उसको ऐसे ऐसे कर दो ठीक से, तो हम लोग उसका प्रिवेंशन भी कर सकते हैं। हर एक चीज हम लोग को इसके वजह से पता चलेगी। चलो देखो ये हर जगह यूज करते हैं, मैं बोला ना हर जगह हम लोग इसको यूज करते हैं। ये सबको डिटेल में पढ़ेंगे अपने कौन से चैप्टर में, जब अगले वाले चैप्टर आएंगे अपने। मेरे को थोड़ा सा आगे बढ़ने दो, नहीं तो ऐसा तो मैं पूरा पढ़ाता ही रह जाएगा, मजा आएगा। लेकिन हाँ सर गजब, वो मजा आ रहा है। ओके चलो अभी देखो आ जाओ, अभी देखो मेरे को बताओ, इवोल्यूशन और सबको पता ही होगा। अब देखो समटाइम्स क्या होता है, जो ये जेनेटिक कोड होना चाहिए था, जो नॉर्मल एक ह्यूमन अच्छा खासा चलता फिरता बॉडी सॉडी लेके एकदम नॉर्मल नॉर्मल फंक्शन है, कोई ऑर्गन खराब नहीं है, तो उसके अंदर एक कोड होता है, परफेक्ट ऑर्डर में होता है, इसके बाद ए के बाद टी के बाद सी के बाद जी रहने, ऐसा ऐसा कोड होता है। तो क्या बोलते हैं, कभी कभी ना सडन चेंज, अचानक से कुछ तो हुआ, तो इतना जरूरी कैसे हुआ, तो ऐसे वाला कुछ हो जाता है। तो देखो sometime nucleotide of any gene changes position that causes minor change, position change कर दिया, ये देखो चेंज कर दिए, ये कैसे, इसको बोलते हैं म्यूटेशन। म्यूटेशन ध्यान रखना, म्यूटेशन ध्यान रखना बच्चों, इसमें एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, सडन। मतलब समझो मैं, मेरी वाइफ बहुत अच्छी है, हम लोग में कुछ दिक्कत नहीं है, जब बेबी प्रोड्यूस होने वाला था उसके अंदर जब बड़ा हो रहा था, मतलब वॉम्ब के अंदर ही कुछ चेंजेस हो गए, उसका म्यूटेशन हो गया सडन, इतने कम टाइम में हो गया। अब वो बच्चा क्या हो सकता है, एबनॉर्मल होने के चांसेस पूरे। एबनॉर्मल मतलब दोस्तों क्या होता है, देखो एबनॉर्मल जैसे कुछ लोग होते हैं जिनका दिमाग बहुत तेज चलता है, और एक कुछ एबनॉर्मल हम लोग जानते हैं जो हाथ पैर से नहीं, कुछ दिक्कत हो जाती है। आइंस्टाइन भी एक एबनॉर्मल पर्सन ही बोल सकते हैं, उसके दिमाग में सिल्वियन फिशर नहीं था, वो बंदे के दिमाग में जो खाली जगह होती है स्पेस में वो भी पकड़ लिया था उसके ब्रेन ने, सेरिब्रम ने, इतना जगह था, तो थोड़ा सा ब्रेन का पार्ट भी उसके पास ज्यादा था। तो सोचिए, लेकिन क्या बोल रहे हैं हम लोग, ये चेंज होने से एबनॉर्मल एक्टिविटी तो कुछ ना कुछ आएगी ही, और इसी को बोलेंगे म्यूटेशन। तो इवोल्यूशन क्या होता है, अब आप बोलोगे देखो certain mutation may be minor but some may be considerable, like mutation may cause genetic disorder like sickle cell anemia. देखो ये सेल क्या है, आरबीसी है, आरबीसी ऑक्सीजन लेके पकड़ के जाता है पूरी बॉडी का, आराम से एनर्जी दे देता है, पूरा मजा दे देता है, ऑक्सीजन पकड़ता है। अब ये क्या होगा, ऐसा होगा सिकल के शेप का, ये ऑक्सीजन पकड़ ही नहीं पाता है। सोचो अब ये बंदे का जो आरबीसी है पूरा ऐसा शेप का हो गया, तो क्या ऑक्सीजन, बेचारे सांस से तड़प तड़प के मरने वाला है, तो उसको दिक्कत होती है, इसलिए उसका ब्लड हमेशा चेंज करना पड़ता है। तो this is genetical problem. तो इसको बोलते हैं this is everlasting process and this is one of the proof of Darwin theory of natural selection. Darwin theory of natural selection को लेकर लोगों को बहुत क्या है, देखो नेचर सिलेक्ट करती है, जो फिट होगा उसी को सर्वाइव करेंगे। नेचुरल सिलेक्शन मतलब देखो सराउंडिंग चेंज हो रही है, पॉल्यूशन बढ़ रहा है सब जगह, हर जगह अर्थ पे, जो पॉल्यूशन को तोड़ के आगे निकलेगा वही सर्वाइव करेगा। एग्जाम सब बच्चे दे रहे हैं, सभी बच्चे 16-15 लाख महाराष्ट्र में बच्चे एग्जाम दे रहे हैं दसवीं का, तोड़ के फोड़ के वही आगे निकलते हैं, वही लोग को नेचर पास करती है जो फिट है, जो जानते हैं कि बैंड नहीं बजानी अपनी, 10th पास होना है, वापस से रुकना नहीं, केटी के साथ नहीं रहना है। So that is the thing, that is the thing. तो ये नेचर सिलेक्ट करती है, हम लोग बोलते हैं कुदरत चुनती है, भगवान चुनते हैं, वही ये लोग क्या बोलते हैं नेचुरल सिलेक्शन। धरती उसी को रखती है, उसी को आगे भेजती है जिसका लगता है कि जिसके अंदर करिश्मा है। तो रॉकी भाई लोग के अंदर करिश्मा था तो लोग आगे बढ़ गए, तो ये म्यूटेशन होता है। So the reason behind this sudden changes were understood due to the mutation theory of Hugo de Vries. Please यार, प्लीज देखो बच्चों, आप लोग सभी जो पेपर सॉल्व किए हैं वो ये बात जानते होंगे, साइंटिस्ट का नाम इस चैप्टर में बहुत कंफ्यूज करता है। ये इमेज क्यों डाले कि आप लोग याद रखो ह्यूगो द व्रीस कैसे दिखते थे। तो सर ये क्या होता है फिर, ये क्या होता है? इवोल्यूशन भी तो चेंज ही है ना। Evolution is a gradual change occurring in living over a long period of time. जब सडन हो तो उसको बोलते हैं म्यूटेशन, स्लो तो उसको बोलते हैं इवोल्यूशन। हम पहले बंदर थे ना, कितने लाखों साल लगे हमको बंदर से इंसान होने में, slow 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 हो रहा था, बहुत टाइम लिया। ऐसा भी चेंज हो रहा है उसमें भी, देखो उसका जेनेटिक्स अलग है, हमारा जेनेटिक्स अलग है भाई, जीन्स अलग है, लेकिन इसको चेंज होने में बहुत टाइम लिया। ऐसा नहीं कि मैं हूं मेरे बच्चे में अलग हो गया, इसको म्यूटेशन बोलेंगे। ओके चलो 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 आगे बढ़ते हैं। So this is a very slow going to where development of organisms is achieved. All the stages is change occurred the various components. देखो इसमें क्या पे चेंजेस आए, जो पूरे स्टार जो प्लैनेट्स थे उनके अंदर, साथ ही साथ बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या होता है, जहाँ पे एटमॉस्फेयर, जहाँ पे लिथोस्फीयर और हमारा बायोस्फीयर जो रहता है वहां पे लाइफ आ जाती है। एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर, देखो ये बताता हूँ बोलते बोलते, जहां पे एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर, एटमॉस्फेयर मतलब हमारा हवा और लिथोस्फीयर मतलब लैंड, तीनों जहां पे अवेलेबल रहे बायोस्फीयर उसी को बोलते हैं, वहीं पे लाइफ रहेगी। तो ये भी बना, ये दिखाने का क्या था, देखो एयर, यहाँ पे जो हमारा था वाटर, लैंड, और इसी जगह पे पूरा लाइफ दिखेगा। This is biosphere. ये सब धीरे धीरे चेंज हुआ है। फटफट फट इसमें थियरी कर लेते हैं। न्यू स्पीशीज ड्यू टू, देखो इवोल्यूशन का डेफिनेशन कर लो, ये इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट लो। फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज, देखो बंदर थे हम नए बने, changes species character, several generation of living organism as a response to natural selection. Natural selection मतलब क्या, जो हम लोग को नेचर ने करवाया और नेचर ने सिलेक्ट किया कि यही रहेगा, बाकी सब लोग क्यों नहीं आगे, हमसे आगे क्यों नहीं गया, नेचर में देखा कि इसके अंदर जान है, इसको आगे नेचुरल सिलेक्शन जो रहे, चेंज होते गए टाइम के अकॉर्डिंग, जिनकी बॉडी चेंज होती गई उन्हीं के अंदर इवोल्यूशन आया, और जो नहीं किए वो मर गए, वो मर गए। ओके हम्म, ये थियरी पता है आप लोग को ना। देखो पहले क्या आए थे इवोल्यूशन में, देखो लाइफ कैसे थी पहले, लाइफ नॉन एग्जिस्टेंट, अर्थ क्या था, जलता हुआ 3.5 बिलियन अगर life had been non existent, कुछ भी नहीं था। तो क्या था बच्चों, at the beginning there may have been simple elements in the ocean of the earth, तो पानी हुआ, बारिश हुई थी तब हुआ। Organic and inorganic compounds may have been formed from those. तो देखो पहले धरती क्या थी बताता हूं मैं, आग का गोला थी, तो वो घूमना शुरू की, घूमना शुरू की ना, तो उसका एटमॉस्फेयर में जो गैसेस ना दोस्तों हमेशा निकल रही थी, कुछ गैसेस हमेशा निकल रही थी, वो गैसेस ने कुछ क्या किया, चेंजेस लाते गए, गैस मिलते गए, थोड़ा सा टेम्परेचर चेंज हुआ, थोड़ा सा प्रेशर चेंज हुआ, भड़ाक करके बहुत ज्यादा बारिश हो गई अचानक से, हद से ज्यादा बारिश हुई, और जब बारिश नीचे आई, पानी एच टू ओ नीचे आया, उसके बाद धरती बनना अपने फॉर्म में आई। ये सब लोग ध्यान रखना, गैसेस जैसे अमोनिया, अमोनिया हो गया, या फिर एन टू ओ टू, और एक और थी मीथेन गैस। ये धरती के नीचे जुप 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 निकल रहा था और इसमें गैसों में चेंजेस आए, बहुत लाख साल लगे चेंजेस आते गए। एक बार इतना ज्यादा चेंजेस आया कि पानी बना, बादल बना, ताड़ करके जमीन पे निकला पूरा पूरा। मालूम है आज हम लोग बोलते हैं कितना हमारा कितना सेवेंटी परसेंट वाटर से गिर चुके हम लोग, ये तभी के पानी गिरे हैं। ये जो वो धड़ाक करके पानी गिरा था ना, वही पानी गिरा था, पूरे लैंड को कवर कर लिया, सिर्फ थर्टी परसेंट आज छूटा है। जी हाँ बच्चों, <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं। सो, उसमें से जो पानी था, पानी के अंदर क्या होने लगे दोस्तों, थोड़े थोड़े ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब कार्बन वाले कंपाउंड, इनऑर्गेनिक मतलब बिना कार्बन वाले कंपाउंड बनना शुरू हो गए। <clears throat> Complex compound like proteins and nucleic acid may have developed over the period of simple compounds. तो इसके बाद ये लोग प्रोटीन और ये लोग का नंबर लगा, ये लोग भी बनना शुरू हो गए, न्यूक्लिक एसिड भी। By the mixture of different organic inorganic first primitive type of cells may have been formed. और जब कार्बन मिल गया, नाइट्रोजन जैसे चीजें मिल गई यहाँ पे, तो सबसे नॉर्मल पहला सेल बना। समझ गए? गैसेस, वाटर, वाटर के बाद क्या हुआ, इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स एलिमेंट बने, ये लोग के अंदर थोड़े से चेंजेस हुए, फिर ये लोग कंपाउंड बनाए, सिंपल कंपाउंड। आप लोग जानते होंगे एलिमेंट और कंपाउंड, आज Science 1 देख के आया, दुखती नस दबा रहा हूँ आप लोग के, लेकिन फिर भी समझिए। ये लोग मिले और उसके बाद जब मिले दिल मेरा तुम्हारा, तो पहला प्रिमिटिव सेल, प्रिमिटिव मतलब पहला, पी मतलब प्रिमिटिव, प्रिमिटिव पहला सेल आया। Number of cells may have increase at the cause of surrounding chemicals. तो ये लोग देखो खाते ही जा रहे थे, सारे केमिकल खाते जा रहे थे, तो ये केमिकल जब खा रहे थे तो इनका नंबर भी बढ़ रहा था, सेल कैसे बढ़े। And they may have been some difference among some cells and according to principle of natural selection. तो देखो नेचुरल सिलेक्शन का थियरी स्टार्ट से था, तो कुछ लोग यहाँ का बंदा कुछ अलग खा रहा था, यहाँ का बंदा कुछ और खा रहा था, यहाँ का बंदा और कुछ खा रहा था। तो धरती के हिसाब से कुछ लोग सर्वाइव हो सकते थे नेचर के हिसाब से, और कुछ लोग नहीं हो सकते थे। ये वाला बंदा कड़क दिख रहा था, ये कोई भी गला एकदम खतरनाक केमिकल खा के सर्वाइव कर रहा था, बोलेंगे तू जिएगा, तो उसको जिला दिया नेचुरल सिलेक्शन से। Some good growth and some may have perished. देखो तो वो सराउंडिंग के अंदर जो नहीं जी पाए उनको बोले टाटा बाय बाय फिनिश, उनको मार डाला अर्थ अर्थ ने, मतलब हमारे नेचर ने। कुछ लोग जो थे एकदम खराब वाला केमिकल भी सर्वाइव कर रहे थे, बोलेंगे इसको तो मैं ही रखूंगी, इतना कैसे इसके अंदर साहस कि मैं इतना अगेंस्ट हूं तो भी ये जिंदा है। तो बोले कि आ वही बोलते हैं ना कि जिसके लकीर नहीं है तो हाथों से खींच देते हैं कि वो परेशान हो जाए धरती में भगवान भी कि अरे बंदा कितना मेहनत कर रहा है। ये लोग मेहनत की है और इन्हीं की मेहनत पे आज देखो हम लोग बने, इनकी मेहनत की वजह से हम बने। अगर वो ना सर्वाइव किए होते केमिकल में, हम ना बन पाते बच्चों। आगे बढ़ते हैं। देखो एनिमल डाइवर्सिटी, देखो यहाँ पे यूनिसेलुलर अमीबा पैरामीशियम जैसे लोग, देखो ये अमीबा का है और पैरामीशियम जैसे हैं। यहीं पे आप लोग पाओगे मैन और जैसे वेल जैसे बहुत सारे अलग अलग। तो हमारे पास डाइवर्सिटी, इसको बोलते हैं biodiversity, variety of people. Okay.
तो इतना वैरायटी ऑफ है। तो हमारे पास यूनिसेलुलर, मल्टीसेलुलर भी है, हर जगह एग्जिस्ट होते हैं, चाहे पानी हो, चाहे हवा हो, चाहे इक्वेटर हो, चाहे पोल हो, सब जगह लाइफ है। वही एक जो लोग सर्वाइव कर गए थे वो। तो अब ह्यूमंस के अंदर क्या है, क्यूरियोसिटी है कि भैया कैसे ग्रो हुए थे, तो इसका हम लोग सिम्टम ढूंढना शुरू करिए, सिम्टम ढूंढना शुरू किए। ये हम लोग देखो सेन यूनिसेलुलर में एंड टू का prolong period of 300 crore years to ये एनिमल बनने के लिए, तो एविडेंस ऑफ इवोल्यूशन मांगते हैं। अब वो लोग बोलते हैं कि जो मैंने ये सब सारी चीजें बोली इसका प्रूफ बताओ, आपके बुक में मांगता है, तो वो प्रूफ देने की बारी आ चुकी है बच्चों। प्रूफ फटफट फटफट देखो हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। देखो collective thinking upon all above mentioned theories implies that evolution is everlasting process. तो इवोल्यूशन हो रहा है, एवरलास्टिंग मतलब अभी भी हो रहा है, पिछले बार भी हुआ था, अभी फ्यूचर में भी होगा, तो हमेशा चलता रहता है। लेकिन प्रूफ चाहिए ना कि पीछे जो तुमने इतनी बढ़िया सा ज्ञान दिया हम लोग को, उसका कुछ प्रूफ है, तुमको प्रूफ चाहिए। तो पहला आया morphological evidence. What is morphological? देख के, देखने का, शक्ल देखने का, कान। हम लोग नहीं बोलते हैं कि अरे ये फलाने के पप्पा जैसा दिखता है, अरे ये तो अपनी माँ पे गया है। वो मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस है कि देखो पिछला माँ बाप जैसा बेटा दिखा, तो ये दादा जैसा दिखता है, परदादा जैसा दिखता है, उतने लंबे तक वो है भी नहीं, फिर भी ये बंदा उनके जैसा दिख रहा है। मतलब क्या, तो कुछ ना कुछ इनके अंदर क्या बोल रहे हैं कि इवोल्यूशन है, उन्हीं के गुण है, तभी तो आगे बढ़ रहे हैं, चेंजेस हो रहे हैं, नो डाउट। तो ये एविडेंस है, मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस दिखाना। और इस, इसमें क्या दिखाना है, कुछ एनिमल्स जो आगे चल के, तो हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, सिर्फ ध्यान रखना इसमें, इसमें पूरा एविडेंस जितने दूंगा ध्यान रखना। इसमें बताएंगे कि स्टार्टिंग में कुछ थे, आप लोगों को पूरा कॉन्सेप्ट देखो, ये स्टार्टिंग में थे, ये लोग थोड़े थोड़े डिफर होते गए, चेंजेस आते गए, देखो इसके अंदर चेंजेस आते गए, चेंजेस आते गए, और चेंजेस आए, और चेंजेस आए, ऐसे चेंजेस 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 आ गए। तो समझो ये हम ह्यूमन है, ये डॉग है, ये समझो कि कोई हॉर्स है। अगर हम लोग पीछे पीछे जाएं, पीछे पीछे जाएं, तो इनका एंसेस्टर कॉमन दिखता है। ओके, तो यही हम लोग को पूरा करना है। हम लोग को क्या करना है, इनका किसी को उठा के पिछला किसी से सेम दिखाना है कि ये देखो सेम कैरेक्टर वाले हैं, इसके, इसके बीच में कुछ कैरेक्टर सेम होगा तो वही मिला के दिखाना है, दिखाना है, पीछे जाना है कि देखो ये सब ऐसे हैं, भले आज ये लोग अलग हो चुके हैं लेकिन देखो फिर भी कुछ सिमिलरिटी है क्योंकि इनके पीछे में थे, बाद में चेंजेस आते गए। बस यही करना है पूरे थियरी, पूरे एविडेंस में। तो मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस क्या होगा, अलग अलग स्पीशीज में देखो डॉग ले लो, शीप ले लो, और ये हमारा जैसे कि ये स्ट्रक्चर ऑफ नॉस्ट्रिल, देखो दो आंख के बीच में नोज है, दो आंख के बीच में नोज है ऐसे सामने की तरफ, और इसमें भी देखो हमारे दो आंख के सामने, दो आंख के सामने नोज है। ईयर पिन्ना देखो ऐसे मोटा वाला है, देखो मोटा वाला है, And thicky distribution of hairs on the jackal vehicle के सबके बॉडी पे, शिप के देखो सबके बॉडी पे क्या थिकी हेयर भी है। तो ये सब क्या दिखाते हैं, are seen in the animals. ये, ये अलग स्पीशीज है, ये अलग स्पीशीज है, ये अलग स्पीशीज है, तीनों अलग स्पीशीज है। लेकिन इनके पीछे की तरफ जाएं तो शायद से इनके देखो आज भी कुछ सिम्टम्स दिख रहे हैं जो सेम है, जो उनके आंख हुए, नाक हुए, कान हुए, जो बाल हुए, चार चीजें सेम हो गए। अब हम लोग देखें ऐसे प्लांट्स के अंदर लीफ का शेप देखो पॉइंटी है, लीफ के वेनेशन देखो इस तरह से क्रॉस वेनेशन है, पेटियोल है मतलब लीफ को ऐसे डंठी, लीफ लीफ बोल रहा हूँ, लीफ को डंठी मिली हुई है। तो ये कुछ कुछ प्लांट्स में है, तो मतलब उनके एंसेस्टर सेम रंग है, भले ये लोग अलग आजकल फ्रूट दे रहे हैं, लेकिन ये देखो ये सब कॉमन चीजें हैं, तो इनके एंसेस्टर के पास रही होगी। और इसी से हम लोग बोलेंगे कि ये लोग इवॉल्व हुए हैं और इवोल्यूशन की थियरी आई है। देखने बोलता है, देखने से ही समझ में आता है कि ये लोग के देखो इसका कान ये अलग स्पीशीज बोल रहे हो सर, हाँ सर ये अलग है। देखो आंख के सामने ऐसे नाक है, फिर ऐसे कान है ये लोग के, फिर इनके बाल क्यों ठीक है, इनका मतलब क्या, ये लोग आज अलग अलग जगह गए, खाए पिए अलग अलग जोन में, लेकिन पीछे इनका एक ही था और उसी के कैरेक्टर थोड़े थोड़े लेके घूम रहे हैं ये लोग, जो कंप्लीटली गायब नहीं हुए। So these indicates that there are some similarities in those groups and hence this proves that the origin, देखो बार बार बोल रहे हैं, origin must be same and must have common ancestor. मैंने वो जो डायग्राम बनाया ना दोस्तों, वही जान है आंसर्स के कि इनका ओरिजिन सेम होगा, कॉमन एंसेस्टर होगा, अलग अलग चीज, कभी मॉर्फोलॉजिकल बोलूंगा देखने से मालूम पड़ेगा, समझ गए। नेक्स्ट टॉपिक ले लूं, चलो ठीक है, इसको फटफट करता हूं। तो ये एनाटॉमिकल मतलब क्या रहेगा बच्चों, फटफट इसको हटाता हूं। देखो हैंड, ये सबके हम लोग हैंड देखते हैं, ये हमारा एनिमल है, ये कैट है, ये हवा में रहता है और ये पानी में। लेकिन आप देखोगे अब इनकी हड्डियां देखो, सिंपल देखो, ये मस्त है, ये देखो ये वाली हड्डी इसमें, ये वाली हड्डी, ऊपर वाली हड्डी देखो, भले छोटा बड़ा हो गया है लेकिन इतनी हड्डी का सेट है। यहाँ पे देखो दो हड्डियां दिख रही हैं, ऑरेंज और इस कलर की, ऑरेंज और देखो यहाँ पे देखो ऑरेंज और ये व्हाइट कलर की, ऑरेंज और व्हाइट कलर की, सबके अंदर तो सेम कलर का इसमें एनाटॉमिकल मतलब अंदर से, अंदर से जो उनकी एनाटॉमी सेम दिख रही है। चलो आगे बढ़ते हैं। गुड है मैम, थैंक यू बताने के लिए। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। वेस्टिजियल ऑर्गन, अब क्या होता है, कुछ कुछ ऑर्गन है जो हमारे में पड़े हैं ऐसे ही, जबकि उसकी जरूरत नहीं है हम लोग को, तो वो क्या दिखाते हैं, पास्ट में रही होगी, फिर हम पास्ट में जा रहे हैं, जब भी पास्ट में आएगा मतलब एविडेंस, एविडेंस है। तो देखो डीजनरेटेड और under developed useless organs of organisms are called as a vestigial organ, इसको बोलते हैं vestigial. In living organism sudden development of new tissue और organ for living in changing environment is not possible. तो अचानक से थोड़ी ऐसा चेंज हो जाएगा हमारे बॉडी के अंदर, जो ये हमारे जो थे कि चेंजेस आए, जैसे हमारे अक्कल दांत अचानक से थोड़ी हो गया कि अरे अक्कल दांत रह गया, ऐसे ही रह गया होगा यार, आगे रहेंगे। अक्कल दांत का पास्ट में यूज रहा होगा क्योंकि हम लोग कच्चा खाते थे तो उसको चबाने के लिए अक्कल दांत था हमारा, दैट इज हम लोग आगे पढ़ेंगे।
Okay, instead existing organs undergo gradual change. तो सडन नहीं होता, धीरे धीरे चेंज होते हैं। अब फ्यूचर में अगर इनका यूज नहीं आता, चेंज नहीं आता, तो इनके अंदर चेंजेस आ जाते हैं, जैसे कि थोड़ा थोड़ा वो रह गया, वो हम लोग को समझना है इसके अंदर। देखो mostly specific structure in the body is useful under certain situation only. देखो ये जब लैंड पे चलता था ठीक था, बरो नहीं करता था। However same structure under different situation may become useless और इवन हार्मफुल। अगर वो नहीं गया, वो गायब नहीं हुआ, जो पैर था, जैसे कि पहले जमीन पे हमारा चलते थे, अब उसको मालूम पड़ा बरो कर रहा है सांप, तो अगर उसके पैर नहीं गायब होंगे और बरो करना है उसको तो दिक्कत हो जाएगी, तो वो उसके लिए यूजफुल भी, अगर गायब हो गया तो यूजफुल, अगर नहीं हुआ तो उसके लिए क्या हो जाएगा, दिक्कत वाली चीज भी हो जाएगी, हार्मफुल हो जाएगा। देखो such structure begins to degenerate under such situation as per principle of natural selection. तो उसको दिक्कत होगी, तो वो जो बरो करना, जमीन में खोदना शुरू कर रहा है सांप, तो उसके पैर गायब होना पहले शुरू हो जाएंगे। And it takes thousands of year to गायब होने के लिए। ये सब देखो, ये हम लोग बोल रहे हैं, देखो ये रेप्टाइल है, उसके पैर दिख रहे हैं, अब ये ऐसे ही सेम सांप दिख रहा है ये है, तो थाउजेंड्स ऑफ ईयर पहले उसको मतलब क्या लैंड था, जमीन बहुत हार्ड थी, बोरो नहीं, बरो नहीं कर, मतलब खोद नहीं पाता था, लेकिन आज देखो धीरे धीरे वो गायब हो गया, उसका यूजलेस था, यूज नहीं था। तो हम लोग क्या बोल देते हैं, ऐसे ही आज जो सांप हैं जिनको ऐसे बिना पैर के चलते हैं, वो छिपकली से मैच खाते हैं, तो उनका एंसेस्टर कॉमन था, बस यही बताना है हम लोग को, बस। चलो वेस्टिजियल ऑर्गन में तो हमारा अपेंडिक्स, अपेंडिक्स देखो यहाँ पे हमारा आता है, projects from blind end of the caecum. तो सीकम जो हमारा था लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, उसमें ऐसे वर्म लाइक जैसे देखो सीकम का जो एंड लाइक दिखता है उसको बोल देते हैं हम लोग अपेंडिक्स। तो ये हम लोग में यूजलेस नहीं है, हम लोग में यूजफुल नहीं है अभी। क्यों? पहले हम लोग सेलुलोज कच्चा खाते थे ना, ऐसे लकड़ी वकड़ी कुछ भी खाते थे, तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए अपेंडिक्स यूज करता था। अभी तो हम पका के खाते हैं, लेकिन क्या ये प्रूफ दिखाता है कि पहले देखो यहाँ पे थे, ये बंदर थे, ये कुछ भी खाते थे, तो अपेंडिक्स था इनके पास, समझ गए? तो कॉमन एंसेस्टर बस। देखो appendix which is useless to human अब, क्यों? क्योंकि it is useful for small fully functional organ in ruminants. Ruminants मतलब जो अपना खाना खा के मुंह में बाद में चबाते रहते हैं, उनके अंदर अभी भी देखो गाय भैंस क्या करते हैं, अभी भी सेलुलोज खाते हैं। सेलुलोज क्या होता है, जिसमें धागा धागा रहता है, समझे? तो कच्चा चीज अभी भी खाते रहते हैं, तो उसको जो एकदम हार्ड है उसको पचाने के लिए अपेंडिक्स चाहिए सेलुलोज को। हम भी पहले खाते थे कच्चा, तो हमें भी था, आज हम पका के खा रहे तो ऑर्गन का यूज नहीं था, धीरे धीरे गायब हुआ, इसी को बोले इवोल्यूशन। ईयर पिन्ना, देखो कान का ये पहले था कि हम लोग बहुत सुनते थे, क्योंकि आवाज कुछ भी मतलब हम लोग बचाना था खुद को, थोड़ी सी आवाज से हम लोग बच जाते थे, डायनासोर मार डालते थे, तो इसलिए हम लोग का कान का यूज था, लेकिन अब इसका यूजफुलनेस नहीं है। तो ये देखो हमारा, ये देखो coccyx that is tail bone, हमारा विजडम टीथ जिसको अक्कल दांत बोलते हैं। जनरली हम लोग बड़ा प्राउड होते हैं, अरे तेरे अक्कल दांत आ गए हैं, अरे अक्कल विक्कल नहीं आता, वो धीरे धीरे बाद में ग्रो होता है। एंड बॉडी हेयर्स, पहले हम लोग का क्या था, प्लेस्टोसिन आइस एज था, प्लेस्टोसिन आइस एज मतलब धरती पूरे बर्फ से गिरी थी, तो हम लोग को जैसे कुत्ते भालू लोग को रहे ना, उसके ऊपर बाल है, वैसे हम लोग को भी बाल था, लेकिन अब क्या गर्मी हो रही है इसलिए बाल गायब हो रहा है। चलो वेस्टिजियल ऑर्गन का पार्ट खत्म।
हम्म कार्बन डेटिंग, देखो कार्बन डेटिंग फट से, ये इंपॉर्टेंट, ये बच्चों आ जाओ, कार्बन डेटिंग ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फट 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 फट। ओके, कार्बन डेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो remnants and impression of such organism remains preserved underground. कोई दब के मर गया था तो समझो उसका या तो उसका बॉडी का शेप रह जाता है वैसे का, ठीक है। देखो ऐसे हम लोग को मिल जाते हैं, ये देखो इसके रिमिनेंट्स हैं, these are called as the fossils. अगर पूरा लाइव मटेरियल है या तो उसका रिमिनेंट्स है तो फॉसिल रिमेन्स बोलते हैं उसको। अब कार्बन डेटिंग क्या होता है, ध्यान से सभी सुन लेना, इसके बाद डाउट रहेगा तो पूछ लेना मेरे से। Carbon 12 and carbon 14 isotopes of carbon is use in carbon dating, ये दोनों को यूज करते हैं। अब कार्बन 12 और 14 क्या होता है, ये आप लोग को आइसोटोप्स हैं। यहाँ पे 6 नंबर ऑफ प्रोटॉन, 6 नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। इसके केस में क्या हो जाएगा, प्रोटॉन 6 ही रहेंगे लेकिन न्यूट्रॉन 8 हो जाएंगे, और प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन क्या हो जाते हैं, एटॉमिक मास। तो देखो 6 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 14, 6 प्लस 6 12। तो ये 6 और 6 वाला एक आइसोटोप, सेम कार्बन का 6 प्लस 8 वाला दूसरा आइसोटोप, जिसका सिर्फ क्या है, न्यूट्रॉन का नंबर है। अब ये क्या होता है, ध्यान से सुनो। C4 is naturally formed in the atmosphere which is radioactive. Radioactive क्या, जो रेडिएशन छोड़ता है, ये एटमॉस्फेयर में बनता है। अब इसके रीजंस बहुत अलग है, नाइट्रोजन से बनता है, फिर अपने को बोलते हैं कि इलेक्ट्रिक शॉक से बनता है, ये सब छोड़ दो, नेचर में बनता है, रियल में बनता है, C14 बनता रहता है। ओके चलो, अब क्या होता है, C12 is naturally present bond bounded in the cells of organism which is non radioactive. तो C12 क्या स्टेबल है, ये हमारे सेल के अंदर क्या है, C12 है। ओके, C12 है, और ये नेचुरल है, मतलब नॉन रेडियो एक्टिव है, और सब जगह जैसे नेचर में वो भी बना था, वो रेडियो एक्टिव हमेशा इमिटेशन करता रहता है, रेज छोड़ते रहता है। नेक्स्ट, अब कार्बन डेटिंग कैसे होता है, as C14 naturally present in free state environment, it is consumed by living plants and animals. Plants क्या करता है, CO2 को लेता है, फोटोसिंथेसिस क्या लेता है ना, फोटोसिंथेसिस करता है, तो उसने किया फोटोसिंथेसिस, तो C12 के बजाय कभी-कभी उसने C14 भी अपने अंदर ले लिया होगा। ऐसे हमने भी खाना खाते खाते C14 हमारे अंदर भी आ गया होगा। यही है, बस इतना समझ जाओ। देखो तो एटमॉस्फेयर में C14 इसकी बॉडी में बना था सब C12, लेकिन दुनिया में आने के बाद इसने खाना पीना खाना शुरू किया, इसके अंदर C14 आ गया। अब next, as soon as the organism died it stops the consumption of the C14। मर गया तो क्या खाएगा, तो C14 मतलब वो ले ही नहीं रहा है। Last, since since then decaying of carbon 14 carbon occurs, और मरने के बाद क्या होगा, कार्बन डीके, उसका नंबर कम होना शुरू हो जाता है। देखो कार्बन डीके होना, गायब होना शुरू हो जाता है। अब इसी से हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। C12 being non radioactive it remain constant even after death. तो ये एक रेडियो एक्टिव था, ये अनस्टेबल था, C14 हमेशा ऐसा रेडियो एक्टिव करके खत्म हो रहा है। C12 क्या स्टेबल है, वो खत्म नहीं होता, पड़ा है वैसे ही। क्या करेंगे इसका सर बताइए। देखो C12 पड़ा है, C14 गायब हो रहा है।
The time pass since the death of a plant और एनिमल कैन बी कैलकुलेटेड। इसी को कैलकुलेट कर लेते हैं by measuring the radioactivity of C fourteen and radio ratio of C fourteen to C twelve present in the body. अब मैं समझाता हूं कैसे, अब मैं बताएगा कैसे, देखो अपन बताएगा जब तक, अब मैं सब सारी चीजें लिंक करूंगा, एनिमेशन समझ लिया आप लोग। सही बच्चों आ जाओ साथ में, एकदम बढ़िया कार्बन डेटिंग, सब लोग कार्बन डेटिंग हम हम बताएंगे, हम बताएंगे एकदम ब्लैक बोर्ड पे। सुनो अब क्या था समझो ध्यान से, सी फोर्टीन उसके अंदर था, सी ट्वेल्व भी है, रेशियो फिक्स रहता है, हर एक एनिमल में फिक्स रेशियो में रहता है। अब क्या होता है, ये समझो डेथ हो गई, इसकी डेथ हो गई तो कुछ साल लगते हैं। ये देखो ये रेडियो एक्टिव खत्म हो रहा है, ये रेशियो में समझो ये पचास था पहले, मानता हूँ ये पचास परसेंट था, ये पचास परसेंट था, ओके। समझो इसको आधा होने को, अच्छा ये सबको पता है सी फोर्टीन को आधा होने में हाफ लाइफ बोलते हैं, हाफ लाइफ होने को बोलता हूं मैं कि हजार साल लेता है। कितना? हजार साल लेता है। हजार साल में कार्बन फोर्टीन आधा हो जाता है, क्यों? क्योंकि रेडियो एक्टिव ना हमेशा एमिटेशन करता रहता है। तो ये हजार साल बाद पच्चीस हो जाएगा, और हजार साल बीते तो ये कितना हो जाएगा, इसका हाफ ट्वेल्व पॉइंट फाइव, और हजार साल बीते तो ये कितना हो जाएगा हम लोग को बताओ, ये सिक्स पॉइंट टू फाइव। अब ध्यान से देना कार्बन डेटिंग कैसे करता हूं। चलो अब क्या आता हूं, मैं आज के डे पे हूं, मेरे को क्या दिखा, इसका रेशियो बदल चुका है, फिफ्टी फिफ्टी नहीं है। तो मैं क्या कैलकुलेट करता हूं कि सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो ये कितने साल पहले इसका डबल होगा, बोलूंगा हजार, अच्छा बारह पॉइंट पांच था तभी, फिर इसका डबल करता हूं, मैं इधर हूं, आज मैं देख रहा हूं उसका किसका कंगाल देख रहा हूं, अपने डायनासोर्स का देख रहा हूं मैं एग्जाम्पल के लिए। तो मैं बोलूंगा देखो ये इतना परसेंट में बका, बचा है, तो ये आधा आधा होने को इसको हजार साल लगते हैं, तो मैं पीछे जा रहा हूं यहाँ से, हजार साल लगे तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव हुआ होगा। फिर बोलता हूं अगर हजार साल और होंगे, हजार साल और, हजार साल और बीते होंगे तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव से पच्चीस पे होगा, और फिर और एक हजार साल बीते होंगे तब ये पचास होगा, जब रेशियो बराबर रहता है। मतलब क्या, आज तीन हजार साल पहले ये मरा था। इस तरह से हम लोग कैलकुलेट करते हैं कि कब मरा था वो। That is carbon dating. Carbon dating कुछ और नहीं है, सी फोर्टीन सी ट्वेल्व का रेशियो बॉडी में फिक्स होता है, मरने के बाद सी फोर हम सी फोर्टीन डीके होता है, लेकिन सी फोर्टीन को हाफ होने के लिए पर्टिकुलर टाइम लगता है, हाफ पीरियड, उसको क्या बोलते हैं, हाफ लाइफ। वही हाफ लाइफ के सहारे हम लोग जितना आज प्रेजेंट है पीछे पीछे जाते हैं कि ये आज समझो हमारा सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव उसका दुगना करें तो हम लोग को मिलेगा हजार साल बाद ट्वेल्व पॉइंट फाइव, फिर हजार साल बाद ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, और हजार साल बाद तीन हजार साल टोटल हो गया ना पचास, और ये रेशियो पचास पचास रहता है। समझो बोल दिया मैंने किसके लिए, डायनासोर के लिए। डायनासोर में ये पचास पचास रहता है, तो मैं बोला ये मरा है तीन हजार साल पहले। दिस इज कार्बन डेटिंग। समझ गया सभी को? सभी को समझा क्या? ये सभी को समझा क्या?
अरे बोर्ड वालों ने सर केपलर को फांसी पे लटका दिया, मेंडेलीव का गला दबा दिया और मोटर और जनरेटर का इनकाउंटर कर दिया, एक्सट्रैक्शन ऑफ एल्यूमिनियम ऐसे ही टॉपिक का मर्डर कर दिया। दैट वाज ट्रू। लेकिन हम तो प्रिपेयर कर रहे थे ना छोटे छोटे लेकिन मोटे टॉपिक के लिए, ये तो सबका था। मैं अगर लिस्ट देखूं टेलीग्राम पे आप लोग हो ना, देखो बच्चे मेरे को क्या भेज रहे थे। हाँ समझा सभी को? चलो आगे बढ़े। यस सर, यस सर, पूरा अटेम्प्ट किया। अरे देवांश पांडे जी गजब गर्दा मचा दिए यार। ये सभी को समझा, हिट लाइक, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। कार्बन डेटिंग पूछ दिया जाए तो नहीं बताएंगे, इसी कॉन्सेप्ट से होता है कि कार्बन 14 डीके होता रहता है। आज के बाद आप लोग भूलोगे नहीं। चलो आगे बढ़ता हूं, नहीं तो बच्चे बोलेंगे सर हम तो नहीं भूलेंगे, कहीं आप तो नहीं बोल रहे हो कि हमारा परसों एग्जाम है 20 तारीख को। मैं नहीं बोल रहा हूं बच्चों, आगे बढ़ता हूँ। ओके, पैलेंटोलॉजी क्या होता है? देखो पैलेंटोलॉजी मतलब जो जमीन के अंदर दबा रहे। So it is used in palaeontology and anthropology. Anthropology मतलब क्या? ह्यूमन से रिलेटेड पढ़ाई को एंथ्रोपोलॉजी बोलते हैं। ह्यूमन रिलेटेड देखो study of humans and their behaviour society में क्या है। अगर आपकी एंथ्रोपोलॉजी अभी चैट में करो तो बहुत बढ़िया एंथ्रोपोलॉजी आप लोग की। ओके अच्छा, ये यूपीएससी के टॉपिक्स होते हैं ये सब। आ जाओ। अब देखो इसका यूज क्या होता है दोस्तों कार्बन डेटिंग का। देखो ये भी जिंदा ही चीज है ना, इसके अंदर जिसके अंदर भी लाइफ है ना दोस्तों उसको ही पता कर सकते हैं। अब आप लोग जाके किसी पत्थर के अंदर खोद खोद के बोल रहे बता सी फोर्टीन कितना है, बता सी ट्वेल्व कितना है। ये भाई जिसके अंदर कार्बन रहता है वही से, तो जिंदा चीजों के अंदर कार्बन होता है। ऐसे ये पेपर कभी ट्री रहा होगा, ये इंसान जो है कभी, ये जो हड्डी है कभी इंसान रहा होगा, ऐसे सारी चीजों में जिसमें लाइफ है उसी को, उसी को सिर्फ निकाल सकते हैं, बाकी सबको नहीं निकाल सकते। नहीं तो हम रॉक्स में खोजने चले आगे बोलेंगे सर तुमने पोपट बनाया हम लोग को। Once the age of fossil has been determined, such techniques becomes easy to deduce the information about erstwhile organism. तो इसका यूज का सर इतना बड़ा आपने बताया सी फोर्टीन सी ट्वेल्व यूज क्या है इसका? अरे भैया पैलेंटोलॉजी मतलब हम लोग क्या देखते हैं, आज से 5000 साल, ये हमारा जो डायनासोर 3000 साल पहले, ऐसे बोल रहा हूँ, मेरे जो मैंने सी फोर्टीन सी ट्वेल्व बोला था उसमें 3000 साल पहले मरा था। तो 3000 साल से पहले कौन कौन मरे थे डेटा पता करते हैं, तो उस टाइम के ऑर्गेनिज्म से आज के ऑर्गेनिज्म को कंपेयर करेंगे तो मालूम पड़ेंगे कौन कहाँ कहाँ कैसे कैसे गया। यही है बस। देखो तो हम लोग पैलेंटोलॉजिकली ये सब कर चुके हैं, हाफ लाइफ निकालते निकालते हमको सब पता चल चुका है कि ये सब एज थे, आर्चियन, प्रोटोजोइक, तो इस तरह से हम लोग को बोलते हैं पैलियोजोइक, मेसोजोइक, सेनोजोइक। और सेनोजोइक में भी बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे कि Paleocene, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene. Pleistocene was the ice age, जिसका आप लोग कार्टून देखते हो। होलोसीन मतलब सन आ गया, होलो मतलब सन, तो सन वाला एज आया। तो ये देखो हम लोग देखे कि बताओ सामने कौन कौन दबा था, सामने कौन कौन दबे थे उसी टाइम पे। तो देखो आप लोग मूवी देखे हो जुरासिक पार्क, तो देखो जुरासिक एरा, जुरासिक पार्क नाम कहाँ से आया? जुरासिक एक एरा है, उसी के अंदर डायनासोर मरे थे। जुरासिक ऐसे थोड़ी आ गया, ये टाइम स्केल है। तो उस टाइम पे हमने देखे बताया और कौन कौन था, कंपेयर करते हैं तो हम लोग को क्या मालूम पड़ता है, ये जो आज के वर्टिब्रेट है सारे इन्वर्टिब्रेट से आए थे। बस ये हम लोग को इसमें पैलेंटोलॉजी में लिख के देना है। तो धरती पे सबसे पहले कौन थे? इन्वर्टिब्रेट्स। अब कनेक्टिंग लिंक्स कुछ नहीं होता है, बस ये बताना है एक और जैसे दो ऑर्गेनिज्म है, दो ऑर्गेनिज्म है तो एक कोई बीच का है, इसके जैसा भी दिखता है, इसके जैसा भी काम करता है। तो organism refer to as connecting link those who are structurally intermediate between two different groups. Structurally और फंक्शनली इन दोनों के बीच में रहे। जैसे ये क्लास हमारा बिलोंग करता है, ये उसको एनालिडा को, ये आर्थ्रोपोडा को, आर्थ्रोपोडा जिसके जो हमारे पैर है अपेंडिक्स से अटैच रहे, आर्थ्रोपोडा कॉकरोच अर्थवर्म का है। बीच में आ गया हमारा पेरी पेरिपेटस। अभी देखो इसका क्या करते हैं, सेगमेंटेड नेफ्रीडिया इसके पास रहता है। ओके देखो ये सेगमेंटेड है, एक्सक्रीटरी हो गया। अच्छा नेफ्रीडिया मतलब बाथरूम करने के लिए उसका, तो ये सेगमेंटेड है, दो पार्ट में बटा हुआ है, देखो इस तरह से। पेरीपेटस है, तो इसका ये वाला पार्ट जो है, ये ये वाला पार्ट जो है हमारे पेरीपेटस के पास भी है। Thin cuticle that is layer, outer covering, वो क्यूटिकल है। पैरापोडिया मतलब छोटे छोटे पैर, लोकोमोटरी ऑर्गन, छोटे छोटे पैर। Peripatus has segmented nephridia, thin cuticle and parapodia as in Annelida. तो ये देखो ये तीन चीजें इसकी कॉपी कर लिया इसने, पेरीपेटस के पास है। आगे चलते हैं, इसकी भी कुछ लिया होगा। ट्रेचिया, ट्रेचिया किस लिए होता है? सांस लेने के लिए, ओपन सर्कुलेशन। तीसरी चीज सर्कुलेशन ओपन, हमारे में क्लोज है दोस्तों, हमारे में हार्ट के पास आते हैं फिर वापस जाते हैं, इनका ओपन है। सो ये सब किसके अंदर है? पेरिपेटस है, trachea that is for breathing and heart blood के सर्कुलेशन के लिए उनके पास ओपन सर्कुलेशन है। पेरिपेटस हैज बोथ। तो ये है connecting link. So connecting link का एग्जांपल यही डाल देना। ओके, तो ऐसे बहुत सारे हैं, देखो बहुत सारे हैं कनेक्टिंग लिंक्स के, आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस, अभी देखो एम्ब्रियोलॉजिकल में कुछ नहीं करना है। ये देखो इनिशियल स्टेज में देखो सब लोग सेम दिखते हैं, एम्ब्रियो सब क्या एम्ब्रियो करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे देखो fish, salamander, tortoise, chicken, pig, rabbit, human का देखते हैं। पहले तीन महीने देखोगे मंथ के, सब लोग सेम ही दिखते हैं, आप पहचान भी नहीं पाओगे कि ये ह्यूमन का है कि चिकन का है कि पिग का है। तो देखो एम्ब्रियोलॉजिकली जब पेट में हम लोग बोलते हैं पास में छोड़ो, जब पेट में सबके बच्चा रह रहा है या कहीं भी रह रहा है वो ऐसा दिखता है, और धीरे धीरे जैसे टाइम बीतता है उनके अंदर एडवांसमेंट आने जाते हैं। तो एम्ब्रियोलॉजिकली स्टार्ट में सब लोग सेम रहते हैं, हमेशा पास्ट में जाना है और आगे चलते चलते डिफ्रेंशिएशन होने लगता है। ओके।
चलो इनका भी पढ़ लो भाई बाबा का। ये बाबा क्या बोलते हैं, डार्विन बाबा। Charles Darwin had collected innumerable specimens of plants and animal. तो ये बाबा को बहुत, अ, बोलते हैं ना, चुल थी सारे चीजें कलेक्ट करने की, तो इन्होंने लाइफ भर में बहुत सारी चीजें कलेक्ट की। And, and depending upon the observation of those specimens, he published the theory of natural selection in his book. Important है, filling the blanks है, देखो origin of species. Natural selection मतलब क्या, ये क्या कहते थे, नेचर को बहुत ज्यादा मानते थे, बोलते थे नेचर डिसाइड करेगा कि आप रहने वाले हो कि नहीं, बहुत बड़ा रोल है। अपने को fit, survival of the fittest, जो सब में अगर हजार लोग हैं तो उनमें जो टॉप टेन रहेगा वो हमेशा सर्वाइव करेगा। देखिए गूगल और मेटा से जितने लोगों को निकाला गया, जो एकदम अच्छे थे उनको तो रखा, नीचे वालों को निकाल दिया। तो बोलते हैं नेचर में हर जगह यही होगा, सर्वाइव करेगा वही जो सबसे ज्यादा होशियार होगा, ये जो भी चीज़ की डिमांड है उसमें बेस्ट होगा। तो ये इनकी थियरी थी, और वो कौन करता है, नेचर करता है। तो नेचर, इसी को बोलते हैं natural selection, theory of natural selection. While explaining the concept, देखो ध्यान से फटफट, Darwin says that all organism reproduce prolifically. Prolifically मतलब बहुत ज्यादा रिप्रोड्यूस करते हैं, चाहे ह्यूमन हो, चाहे पिग हो, चाहे हॉर्स हो, ये लोग बहुत ज्यादा करते हैं। अगर नहीं करते तो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो अगर आपको सर्वाइव करना है, अगर स्पीशीज को, किसी भी स्पीशीज को सर्वाइव करना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, रिप्रोड्यूस, अपने जैसे बंदे बनाने पड़ेंगे, प्रोड्यूसिंग इन लार्ज क्वांटिटी। तो ये ठीक है। और the organism which compete with each other in life threatening manner. इसमें ये भी है कि एक दूसरे से सिंग से सिंग लड़ा के, in this competition only those organism sustain which show the modification essential for winning the competition. इन पंद्रह सोलह लाख लोगों में टॉप वही बंदा मारेगा जिसके पास पूरे के पूरे स्किल्स हैं। पेपर लिखना कैसे, कितने टाइम में लिखना है, कैसे अच्छी हैंडराइटिंग रखना है, क्या पॉइंट्स लिखना है और कैसे फिनिश करना है टाइम में, और वही बंदा आगे जाता है। तो आप देखो आप लोग में भी ऐसी चीजें हो रही हैं। However, besides the natural selection also plays important role. However, besides this natural selection, तो ये जो बोल रहे थे कि हम इवॉल्व होते हैं, तो ये क्या बोल रहे हैं, एक हम बंदे इवॉल्व हो रहे हैं, लेकिन एक दूसरी चीज है कायनात, नेचर, वो भी रोल प्ले करती है, वो चुनती है कि कौन करेगा। देखिए, because nature selects only those organism which are fit to live. Nature ऐसे नरम बंदों को दबा देगी तूफान इफान के अंदर, जो कड़क बंदे होंगे सर्वाइव, नेचर तूफान लाएगी। नेचर देखो क्या लेके आई, कोविड लेके आई, कोरोना लेके आई। अब जो जिनको निकालना था, जो थोड़े से बेचारे, अब कोई भी देखो ऐसे वीक नहीं था, लेकिन जो भी नेचर के हिसाब से वीक थे सबको निकाल दिया और अच्छे बंदों को उसने रखा है हमेशा। अच्छे मतलब फिट उसके हिसाब से जो है, नेचर के हिसाब से, ठीक है। And rest perish, sustaining and selected organism के परफॉर्म रिप्रोडक्शन। तो ये क्या बोलते हैं, जो जिंदा रह गए उन्हीं के बच्चे अगला पैदा होंगे और वही रिप्रोड्यूस करेंगे। तो डार्विन ने क्या बोला, थियरी, ये हमने डार्विन ने बोला था कि हम लोग एक दूसरे से कंपीट करते हैं, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट बोला था उन्होंने। जो टॉप है, जो हमेशा एसेंशियल चीजें अपनाते जा रहा है, वो सर्वाइव करेगा। लेकिन इसके ऊपर और एक क्या चीज है, कुदरत, nature, theory of natural selection. Nature उन्हीं को अलाउ करती है आगे बढ़ने को जो फिट है।
और बाकी सबको क्या करती है, खत्म। अब जो बचे हुए उनमें को बोलते हैं रिप्रोड्यूस करो, अपनी पीढ़ी आगे बढ़ाओ। And thereby give rise to new species with their own specific. और इसके बाद एक जो नई स्पीसीज होगी, तो ये बंदों को जो फिट बंदे थे नेचर ने उसी को रखा था, तो उनकी जो नई स्पीसीज आएगी वो उसी कैरेक्टर के साथ जो नेचर छोड़ी थी उसके साथ आएंगे, और जो बंदा वापस सीखता रहेगा, टैलेंट लेते रहेगा, कुछ ना कुछ करता रहेगा, तो वो आगे सर्वाइव करेगा। चलो हम्म, आ जाते हैं, ये चैप्टर खत्म होला। However some objections were raised, ये आपको आना चाहिए। देखो डार्विन थियरी का ऑब्जेक्शन अभी आप लोग को आना चाहिए, फटफट फटफट कर लीजिए बच्चों। Some main objections are start. Natural selection is not only factor responsible for evolution. ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ नेचर डिसाइड करती है, नेचर सबको जो सिलेक्ट करती है उसी की वजह से सब इवॉल्व होना शुरू हो गए, बाकी जो बेस्ट है वही है, ऐसा नहीं होता। क्यों? देखो Darwin did not mention any explanation about useful और यूजलेस मॉडिफिकेशन। अब देखो बोलते हैं कि जो बेस्ट है वही चीज होती है, हम लोग ऐसे ही आर्सनल्स रखते हैं जो एकदम बेस्ट होती है, लेकिन ऐसी कुछ चेंजेस आ गए जिसकी जरूरत नहीं थी, उसके बारे में क्या? अब जैसे कि ये सब अंगूठे का होना, अंगूठे का क्या यूज करते हैं, राइटिंग तो कुछ ऐसे भी कर सकते हैं, मतलब कुछ कुछ चीजों का यूज नहीं, पिन्ना का क्या यूज है, तो बोलते हैं वो जो इवोल्यूशन में आया उसका क्या। तो ऐसी कुछ जो यूजफुल है या यूजफुल यूजलेस है, इसके बारे में कुछ नहीं बताया। What is useful, what is useless. एक अंगूठा किसी के लिए यूजफुल हो सकता है, किसी के लिए यूजलेस हो सकता है। जी हाँ, जी हाँ। अब देखो ये आंखें किसी के लिए यूजफुल हो सकती है, किसी के लिए यूजलेस है, क्योंकि वो अब बंदा पढ़ाई कर रहा है ब्रेन लिपि से, तो इसके बारे में क्या है आप खुद सोचो। अब कुछ बंदे थे जो नेचर के हिसाब से अच्छे नहीं सस्टेन, जैसे कि आप लोग के स्टीफन हॉकिंग थे, वो तो बेचारे पैरालाइज थे, तो ये तो यूजलेस था, मतलब उनके हिसाब से पूरी बॉडी खराब थी उनकी, लेकिन फिर भी वो सर्वाइव कर गए और उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी भी थी, और हम इतने अच्छे होके भी इतनी बड़ी थियरी नहीं दी। तो यूजफुल यूजलेस चीजों के बारे में नहीं बता पा रहे थे कि वो क्या है जो ऐसे मॉडिफिकेशन आ रहे हैं। ओके, हम्म, तो ये देखो ईयर पिन और ये सब के बताया, ये सब में नाखून वीखून होने का क्या फायदा है, इस पर नेल पॉलिश करना है क्या, इस पर नेल पॉलिश करना है, ये क्या मॉडिफिकेशन है। इवन थंब का, थंब का मतलब जो यूज है किस चीज में करते हो आप, ज्यादा ज्यादा लिखने, आप बताओ थंब का यूज क्या है, कुछ कुछ चीजों में है, अदरवाइज जो नेल्स है उसका क्या यूज है, ये नेल का क्या यूज है, थंब का चलो मान भी लिया, नेल का क्या यूज है। और ऐसे मैं बोल रहा हूँ यूजफुल और यूजलेस मॉडिफिकेशन, मैं स्टीफन हॉकिंग की थ्योरी सबसे अच्छा बताया आप लोगों को, जो स्टीफन हॉकिंग थे उनके अंदर तो बहुत बेकार चेंज हो गए, नेचर तो उन्हीं को सर्वाइव करती है जो रास्ते पे चल पाएंगे, जो गाना सुन सकते हैं, मतलब जो एकदम सुन सके बोल सके सब चीज, वो बंदा तो नहीं कर पा रहा था सब, फिर भी सर्वाइव कर गया और उसके बाद वर्ल्ड अप्रिशिएट भी कर रहे। तो ये सब no big no no.
Okay, there is no explanation of slow changes and abrupt changes. अब ये क्या किए, सब बता दिए, लेकिन कुछ चेंजेस स्लो होते हैं और कुछ अब्रप्ट होते हैं, इसके बारे में नहीं। तो दो तीन चीजें याद रखना। एक तो पहली, theory of natural selection is not the only process because of which man evolve. अब मैं क्यों इवॉल्व होता हूँ, समझो हमारे क्यों इवॉल्व है, नेचुरल सिलेक्शन का था, क्यों इवॉल्व है, जस्ट मेरा इंटरेस्ट था, मेरे को इवॉल्व नहीं होना था। बात समझो, मेरे को ना गिटार बजाने का शौक है, अब लेकिन ये इवोल्यूशन बोलूंगा, ये तो मेरा शौक था ना जस्ट, ये क्या था। तो ऐसी सारी चीजों के तो नेचुरल सिलेक्शन ही एक फैक्टर नहीं होता, ह्यूमन का माइंड, ह्यूमन की चीज, कुदरती चीजें जो वो करना चाहता है, इंटरेस्ट, ये सब सारी चीजें, इवोल्यूशन थोड़ी है, समझे। तो वो कुछ नहीं बता पाए। दूसरा यूजफुल यूजलेस के बारे में नहीं बता पाए। तीसरा हमारे को स्लो चेंजेस अब्रप्ट चेंजेस के बारे में नहीं बता पाए वो, कि ये जो कुछ चीजें बहुत स्लो हो रही है और कुछ एकदम फटक से हो जा रही हैं। अब जैसे आइंस्टाइन के अंदर हम लोग अच्छा बुरा नहीं बोल रहे हैं, आइंस्टाइन के अंदर सिल्वियन फिशर जो गैप होता है दिमाग में नहीं था, वो तो अब्रप्ट था, उनके पि-, पापा मम्मी में वो चीज नहीं थी। तो क्या गया बच्चा ये सब बोलने का कि slow changes abrupt changes nature के हिसाब से तो वो तो बेस्ट था, लेकिन वो चेंजेस तो, तो म्यूटेशन था, क्या करें इसका। तो कंफ्यूजन छोड़ के गए थे वो। पहला कंफ्यूजन क्या, एक तो बोलना theory of natural selection is not the only thing, interest भी होता है मैन का, वो करना चाहता है कि नहीं करना चाहता है, मालूम पड़ गया। समझो दोस्तों एक बात सोचो, मैं बोलता हूँ थियरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, सब मर गए, मैं अकेला रह गया, मैंने और मैं टैलेंटलेस हूँ, तो मैं समझो मैं टैलेंटलेस हूँ, क्या होगा फिर, यही चीज है। दूसरा यूजफुल यूजलेस, और थर्ड हमारा आता है कि स्लो चेंजेस अब्रप्ट चेंजेस के बारे में नहीं बता पाए। इररिस्पेक्टिव ऑल दिस ऑब्जेक्शन, देखो ये सब सारी चीजें थी, लेकिन आज तक जो इतिहास में सबसे अच्छी थियरी किसी ने बताई बाबा डार्विन की थी। देखो हमारा एक क्या चुल होता है किसी को गलत बताने का, तो चुल में हमने थोड़ा तीन चार चीजें बोल दिया, अदरवाइज डार्विन बाबा वाज गुड। आगे बढ़ते हैं। अब ये इंट्रोडक्शन तो ये सब करना, रॉबर्ट डार्विन का ये सब कर लेना। The English biology propose the theory of evolution, तो ये डार्विन के बारे में ही है। Have gradually evolved over the period of thousand of years from common ancestor. तब से हम उन्हीं की थियरी पढ़ रहे हैं बच्चों। He propose the principle of natural selection is responsible for evolution. Evolution के लिए नेचुरल सिलेक्शन रिस्पॉन्सिबल है। अब जीन बैप्टिस्टे लमार्क, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। कितने देर का हो गया हमारा स्ट्रीम, एक सेकेंड। वाह ऑसम, सवा घंटे में अपन चैप्टर खत्म कर रहे हैं दोस्तों, मजा है, टुवर्ड्स एंड है हम लोग। देखो अब इनका लमार्किज्म आएगा, तो इनका क्या लिखना है, देखो सिंपल सा, Lamarck propose that activities of organisms are responsible for their evolution. मैं जैसा काम करता हूं उसी की वजह से मेरा इवोल्यूशन होता है, लमार्किज्म। किसी को देखो बाबा डार्विन बाबा में कोई इशू नहीं है ना, डार्विन बाबा वाज बेस्ट। तीन चीजें आप लोगों को फेंक के लिखना है, भले समझा चाहे नहीं समझा। पहली बात तो मैंने बताया एग्जाम्पल के, तो इंटरेस्ट भी कुछ होता है, नेचुरल सिलेक्शन ही सब कुछ नहीं होती, समझे। और मैं ही बम लेके, और सोचो नेचर ने बम नहीं बनाता, मैं बम लेके धरती पे गिरा दे, सब खत्म ना। तो this is not the only factor जो बोल रहा है नेचर सिलेक्ट करती है, नेचर सिलेक्ट करती है, बम गिरा दूंगा सब खत्म दुनिया के, हो गया।
तो कोई नहीं सर्वाइव करेगा, फिट फाइन सब खत्म, फिट फाइन सब खत्म। दूसरा चीज यूजफुल और यूजलेस जो हमारे मॉडिफिकेशन होते हैं उसके बारे में क्या बोलोगे, वो फिट है कि अनफिट है ये नहीं बता रहे। तीसरा स्लो एंड अब्रप्ट चेंजेस, फट से वाला चेंज, स्लो वाले चेंजेस बताओ, उसके बारे में क्या बता रहे हो, ये सब थोड़ी दिक्कत है। Otherwise Baba was best. Now we have come to Lamarck ji. Lamarck ji क्या बोलते हैं, हम जो इवोल्यूशन करते हैं वो एक्टिविटी की वजह से। तो आप लोगों को पता है इसमें जिराफ ऐसे उठ उठ के खाता है तो उसका ये जो नेक है लंबा हो गया, और हमारा गोल्ड स्मिथ का लड़का या ब्लैक स्मिथ का बार बार कंधे पे ऐसा मारता रहता है, वो मतलब लोहे पे मारता है तो उसका कंधा स्ट्रांग होता है, तो उसका अगला बच्चा स्ट्रांग निकलेगा, समझ रहे हो, उसका कंधा शोल्डर बहुत स्ट्रांग होगा, ऐसा थोड़ी होता है। तो देखो ये बोलते हैं, this French naturalist proposed that each animal or plant undergoes some changes in his lifespan. तो एक जिंदगी में ही क्या करता है वो कुछ चेंजेस लेके जाता है, कुछ चेंजेस करता है, and those changes are transferred from next change generation and such changes occur in the next subsequent generation too. तो देखो दोस्तों, अभी एग्जाम में ये मत लिखना, आप लोग अपना मत करना कि सर ये तो फालतू बात बोला, जो उसने बोला था वही लिखना। इनके हिसाब से क्या, मेरे लाइफ में समझो सिक्स पैक्स ऐप बना लिए मैंने, तो ये मैंने एक्टिविटी की, मेरे नेक्स्ट जनरेशन के पास वो ट्रांसफर होगा, उसके भी सिक्स पैक्स ऐप्स रहेंगे। सोचो यही बोला था, आपको भी ऐसे ही लिखना है कि एक लाइफ स्पैन में सर्टेन चेंजेस लाता है, that changes transfer from one generation to another and then onward सभी को ऐसा। Jean Baptiste Lamarck propose that morphological changes occurring in the living organs are responsible for evolution. तो ये जो मेरे मॉर्फोलॉजिकल जो बाहर से दिख रहा है, एब्स आ जाने, शोल्डर एकदम मोटा चौड़ा हो जाना, तो वो रिस्पॉन्सिबल है इवोल्यूशन के, मॉर्फोलॉजिकल जो बाहर से दिख रहा है इनके हिसाब से वैसा था। And the reason behind the morphological changes is activities और लेजीनेस। तो ये मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस कैसे आते हैं, जैसे उनके हिसाब से किसी की मेरे अगर मैं एप्स बना लेता हूँ तो मेरी पीढ़ी में क्या जाएगा, एप्स जाएगा। मैं अगर आया, मैं नहीं करता, दिन भर ऐसे पड़ा रहता हूँ, चीज़ पिज़्ज़ा बर्गर खा के एकदम बोलते हैं ना ला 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 एवरीबॉडी, तो ऐसे गाना सुन के गाना करता हूँ, खाता हूँ पीता हूँ, पेट आ गया, मेरे नेक्स्ट जनरेशन के पास पेट जाएगा। तो एक्टिविटी लेजीनेस ये रिस्पॉन्सिबल है मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस के लिए। चलो, Jean Baptiste propose that morphological changes occurring, यहाँ ये तो बोला ही था। He called this concept as the use और डिसयूज ऑफ ऑर्गन। तो ये मेरे पेट का यूज और डिसयूज, एप्स को उसको बनाने के लिए यूज कर रहा हूँ पेट को, या फिर मोटा बनने के लिए कर रहा है, यूज और disuse of the organs. Further he said that neck of giraffe has too long due to burrowing on leaves of tall plants. तो क्योंकि उसका नेक क्यों बड़ा हुआ, क्योंकि वो ऊंचे ऊंचे ऐसे प्लांट्स को खाता था, तो ऐसा ऐसा करने से उसका ये बड़ा हो गया। By extending their neck for several generation, ठीक है। इसकी वजह से ये बहुत सारी जनरेशन कर रहे हैं, पहले थोड़ा बड़ा फिर थोड़ा बड़ा बड़ा, ऐसे होता रहा तो नेक्स्ट जनरेशन तक वो लोग आसमान तोड़ के बाहर निकल जाएंगे। Okay, similarly shoulders of iron smith have become very strong. ऐसे मारते मारते उसका बहुत स्ट्रांग हो गया है शोल्डर, तो ये ऐसा दिखता है, तो इसका बच्चा भी ऐसा दिखेगा। क्या बेकी बेकी बातें कर रहा है, due to frequent hammering movement, ये बार बार करते रहते हैं तो ठीक है। विंग्स ऑफ बर्ड्स लाइक, ये देखो अभी ऑस्ट्रिच का है, ये एकदम निठल्ला बैठा हुआ, उड़ता नहीं है, ये उड़ने का सोचता नहीं, खा पी के एकदम तुंद हो चुका था तो इसमें ये उड़ना भूल गया, ठीक है। तो ये ईमू का भी है, वही सीन है। Have become weak due to no use, तो ये लोग यूज नहीं करते इसलिए एकदम वीक हो गया। मैं कल को च-, चलना बंद कर दूँ तो मेरी एक टांग नकली है, माँ बाप का दिया सब कुछ था, पैसा है, दौलत है, सुतबा है, सब मैं लंगड़ा हो जाऊंगा फिर। क्या बात बोलता है, ऐसे बेकी बातें कर रही है। स्वान के लिए देखो, हम्म, स्वान में क्या चेंजेस आए, देखो एक्टिविटी कर रहा है, देखो मी यूज का बताया कि नेक यूज कर रहा है तो नेक बढ़ा, और वो देखो यूज नहीं कर रहा है तो उसका विंग्स जन-, डीजनरेट हो गया, मतलब काम के नहीं है। अब ये देखो ये पानी में भी चलता है, देखो इसके अंदर एक्टिविटी कैसे कुछ इवोल्यूशन आ गए, क्या इवोल्यूशन है, लव यू लव यू तुम लोग एक दूसरे को कर रहे हो। इसको देखो ऐसे वेब लाइक बन गए उसके पैर के पास। ओके, तो have become useful for swimming due to living in water, तो उसको रहना था तो एक्टिविटी, एक्टिविटी की वजह से कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टर आ गए। हाँ, स्नेक देखो कहाँ ये चलता फिरता नहीं था, एकदम सड़ियल हो चुका था, तो ये क्या किया, इसको यूज नहीं था, ये बरो करता था, मुंडी से ऐसे घुसता जाता था अंदर, तो इसके, इसके इसका पैर भगवान ने गायब कर दिया, तो इसको नो यूज था इसलिए लेग्स गायब हो गए बरोइंग हैबिट्स के लिए। तो at this are example are type of acquired characters and are transferred from one generation. Acquired character मतलब हम लोग ने खुद से लाए, वो ऐसे करते करते सब आ गया। अक्वायर्ड जो नेचर ने नहीं, हम लोग धीरे धीरे ले लिए, कर कर करके आए। This is called as inheritance of acquired characters और लमार्किज्म। और यही जो अक्वायर्ड कैरेक्टर्स हैं वो अगली पीढ़ी को जाएंगे तो बोलेंगे इनहेरिटेंस। बोल्डर शोल्डर ट्रांसफर हुए, एप्स ट्रांसफर हुए, तो ये सब जब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं तो इसको बोल देते हैं हम लोग क्या, लमार्किज्म है, या ट्रा-, ये क्या है, इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टर, वो ट्रांसफर होते हैं। देखो development of organs due to specific activity और their degeneration due to no use at all was widely accepted, ठीक है। लेकिन but transfer of those character from generation to generation, this is something like हम लोग को हजम नहीं हुआ। ये बात सही है कि चलो हम लोग हमारी पूरी पूरी हमारा मतलब पूरा परिवार ऐप दाप ऐप ऐप दिन भर ऐप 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 मारते रहते, अगले वाले भी ऐप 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 मारते, तो ऐसे मारते मारते यहाँ के सेल के अंदर चेंजेस आ गया और अगले पीढ़ी का पैदा होते ही ऐप से। लेकिन ये तुरंत अगले अजय प्रथम से अजय द्वितीय में तुरंत ऐप से, ये गलत था, तो वॉज रिजेक्टेड, ये नहीं एक्सेप्ट किया सबने, because it has it has been verified many times that modification brought in us are not transferred to next generation. ये देखो ये बाप लंगड़ा था तो बेटे का भी पैर नहीं होगा क्या, समझो इसका पैर कट गया तो ये नो यूज था, लेकिन बेटा तो देखो कैसा खुश है। And thereby Lamarck theory was disapproved, and this is called as an ancestry of acquired. This is called ancestry of acquired का एंसेस्ट्री मतलब क्या, ये सब सारी चीजें तो एंसेस्ट्री बोलते हैं, मतलब बहुत पहले से आ रहा है, नेक्स्ट जन पीछे के जनरेशन से नहीं, ठीक है।
Formation of new species of plant animals is affect of evolution. अब मैं ह्यूमंस की थ्योरी बता देता हूँ, पटपट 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 पटपट। ह्यूमंस का इवोल्यूशन वाला चार्ट लाके आ जाता हूँ। देखो ये लोग ज्योग्राफिकली देखो सेपरेट हो जाते हैं। ऐसा आता क्यों है कि देखो हम लोग ठंडी नहीं सह पाते उतना, और ये फॉरेन वाले वैसे ठंडी सह लेते हैं। तो देखो इसमें क्या होता है, आइसोलेशन क्रिएट होता है, either due to physical barrier, जैसे बीच में देखो नदी आ जाएगी तो ये लोग अलग हो जाएंगे, ये अलग हो जाएंगे बीच में नदी, तो ये अपने में रिप्रोड्यूस करेंगे और उसके अकॉर्डिंग ग्रो होते रहेंगे, और ये इस साइड रहेंगे, ये अपने में ग्रो करते होती है अपनी स्पीशीज। तो ह्यूमंस में ही वैरायटी क्यों है, उसका रीज़न है ये। हम ह्यूमंस में या हमारे बंदरों में क्यों अलग अलग वैरायटी है, तो ये बताने का रीज़न क्या, आइसोलेशन। आइसोलेशन होता है स्पेसिफिक जगह के हिसाब से ये लोग ग्रो होते जाते हैं, तो ये हम लोग को ध्यान रखना है इसके अंदर। चलो ध्यान से सुनना। चलो, at that time monkey animals like are said to be evolve. ये नहीं, पीछे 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 पीछे, हाँ तो ये देखो, तो बात है उन दिनों की, ह्यूमन इवोल्यूशन पढ़ रहे हैं जी। बायोडाइवर्सिटी मतलब एनिमल की वैरायटी, इसमें अलग अलग है। देखो biodiversity that has known today has exist as said to be formed very simple unicellular. ये फिर से पीछे से पढ़ रहे थे, यूनिसेलुलर बहुत सारे ऐसे मिलके बने मल्टीसेलुलर, यूनिसेलुलर मिले। And this evolution origin of human evolution also occur. तो इसी में जब सिंगल वाले मल्टी सेलुलर बन रहे थे, इन्हीं में से एक वाला जो ऐसा धागा निकला ह्यूमंस की तरफ और ह्यूमन उससे बढ़ गए। Okay, last dinosaur disappeared approximately seven crore years. तो अभी हम लोग देखो डेटिंग स्टार्ट कर रहे हैं, सात करोड़ साल पहले ये लोग निकल लिए, दैट इज हमारा जुरासिक एरा था। एंड उसी टाइम पे monkey like animals are said to be evolve. उसी टाइम पे क्या हो रहे थे, मंकी जैसे एनिमल्स आ रहे थे और उनके अंदर इवोल्यूशन हो रहा था सात करोड़ साल। ओके, अरे सात करोड़ वैसे वाला। From some ancestors who were more और less similar to the modern lemurs. तो वो किससे इवॉल्व हो रहे थे, उसी सात करोड़ साल पहले उनमें जब इवोल्यूशन था, जो लेमुर है ना, लेमुर जैसे लोग थे, ये लेमुर था, उससे इवॉल्व हो रहे थे मंकी लाइक। तो आज का जो लेमुर है वैसा ही दिखता था कुछ वो, ठीक है, हाँ मॉडर्न और लेस और जैसे सेम ही दिखता था। Tail of these monkey like animals of Africa is said to be disappeared about four crore years ago. तो ऐसे जो दिखते थे इवोल्यूशन जब हुआ मंकी लाइक वाले का, ध्यान रखना मंकी लाइक, तो इनका क्या हुआ, लेमुर थे, इनका इवोल्यूशन सात करोड़ जब डायनासोर जाए तब हो रहा था, तो क्या इवोल्यूशन इनका हुआ, चार करोड़ साल के आसपास अफ्रीका में इनकी पूंछ गायब हो गई, ठीक है, तो टेल गायब हो गया। Next, They developed due to they developed due to enlargement of brain. तो ये मॉर्फोलॉजिकली अगर ये आगे बढ़ रहे हैं तो ब्रेन का नाम आना चाहिए। तो ब्रेन उनका धीरे धीरे बड़ा हो रहा था, ये जो चेंजेस आ रहे थे, पूंछ गायब हो रही थी, ये इनके ब्रेन के वजह से हो रहा था। Next, their hands were also improved. धीरे धीरे उनके जो हाथ थे वो इंप्रूव होने शुरू हो गए थे। सो, 7 करोड़ साल पहले क्या हुआ था, डायनासोर गायब, उसी टाइम पे लेमुर जैसा जो आज जो दिखता है उनसे क्या होता, मंकी लाइक एनिमल में हमारा इवोल्यूशन हो रहा था, और जिसमें जो एंसेस्टर था जिससे इवोल्यूशन होता वो लेमुर जैसे आज जो हमारे बोलते हैं वो ऐसे दिख रहा था। अच्छा, 4 करोड़ साल में क्या हो गया उनका, 4 करोड़ साल पहले आज से उनका टेल गायब हुआ, और ये सब चेंजेस जो आगे भी होंगे इसमें ब्रेन का बहुत बड़ा हाथ होगा। ब्रेन का हाथ होगा मतलब ध्यान रखना, ब्रेन भी इवॉल्व होगा, हाथ में भी चेंजेस आए। And thus ape like animals were evolve. वो जिसकी पूंछ गायब हुई उससे क्या हो गया, ब्रेन बड़ा हुआ, हाथ चेंज हुआ और एप लाइक एनिमल्स केम। तो lemur, monkey like, then, um, brain developed, hand developed, ape came. Meanwhile these ape like animals, जो आज एप लाइक यही वर्ड लिखना, एप जैसे दिखते थे, reach the south and north east Asia. तो साउथ एशिया में भी गए, देखो यहाँ अफ्रीका में थे ना, तो south Asia that is India यहाँ पे भी गए, और north east Asia that is China और यहाँ को भी गए। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया के पास गए और यहाँ पे यहाँ पे भी गए, सब जगह गए ये लोग। कहाँ से? अफ्रीका से ये लोग माइग्रेट किए। Next, and finally evolved into gibbon and orangutan. Ape किसमें कन्वर्ट हुआ ध्यान रखना, मंकी पीछे गया सब, लेमुर सबसे पहले, मंकी फिर टेल गायब, ब्रेन आया, हाथ आया, एप आया, एप से अब क्या हुआ, माइग्रेट किए और उन्हीं में से क्या बने, गिबन एंड ओरांगुटान। अब remaining ape like animal stayed in Africa and from them gorilla and chimpanzee evolved about two point years, 2.5 years ago. समझ गए? तो गोरिल्ला और चिंपांजी जो अफ्रीका में थे, तो कुछ एप जो थे हमारे वो किधर को हो लिए, एशिया में, that is south and north east Asia में, चाइना की तरफ निकल लिए। और वो लोग किसमें हमारे कन्वर्ट हुए, ओरांगुटान। ओरांगुटान उनसे बना, ये देखो इसका नाम ओरांगुटान है, ये ओरांगुटान जो ऐसे देखते हैं हम लोग इसे मजे लेते हैं। और गिबन, गिबन देखो ये सब इंडिया में भी दिखते हैं, गिबन और ओरांगुटान। जो गोरिल्ला ऐसा ऐसा ठोकता है गोरिल्ला, वो कौन थे फिर? वही एप जो माइग्रेट नहीं किए, वो अफ्रीका में ही रह गए। वो क्या बनाए, चिंपैंजी और गोरिल्ला बने। अफ्रीका वाले क्या बने, चिंपैंजी और गोरिल्ला। बाकी सब लोग वहां पे जो हम लोग नॉर्थ ईस्ट और यहाँ पे गए, ओरांगुटान बन गए, ठीक है, और गिबन बन गए, गिबन गिबन।
An evolution of some of, और कितने साल पहले, 2.5 करोड़ में। आगे बढ़ते हैं। And some evolution of some of those 2 crore old species apes seems to be occurred in different way. अब इनका जो था इवोल्यूशन खुद अलग हुआ, इन्हीं का हम लोग जो बोल रहे हैं क्या हुआ, अलग हुआ। Next, they had to use their hands more for eating and other work. वो लोग जो थे वहीं पे जो अफ्रीका वाले थे उनको अपना हाथ यूज करना पड़ा। वही जो हम लोग क्या बोल रहे हैं, गोरिल्ला और चिंपैंजी बने थे, उनके अंदर कुछ ऐसे चेंजेस आए 2 करोड़ साल पहले कि उनको हाथ ज्यादा यूज करना पड़ा और ईट करना पड़ा उनको। And those apes started to live on the land as the forest started to decline due to dry environment. क्योंकि अभी क्या होता, धीरे धीरे जो थे उस टाइम पे ऐसा हुआ कि जो फॉरेस्ट खत्म हो रहे थे तो ल-, हम लोग को लैंड एरिया क्लियर होते गया, तो ये लोग लैंड पे आना शुरू हो गए थे धीरे धीरे। वही जो अफ्रीका वाले थे जो चल के क्या बनने वाले थे आगे, आज हम लोग बोल रहे हैं हमारे ग्या-, ये गोरिल्ला एंड चिंपैंजी आज जो देख रहे हैं उन्हीं एप से जो आज देख रहे हैं वो आए थे। कौन? गोरिल्ला और चिंपैंजी। और उन्हीं एप में से कुछ और आगे बढ़े, क्या हुआ, जिनको हाथ यूज करना पड़ा और साथ ही साथ वो लोग लैंड पे आए, फॉरेस्ट छोड़ दिए। और जब फॉरेस्ट छोड़े तो क्या बंदर जैसी हरकत छोड़ेंगे जो पेड़ पे लटकना होगा। तो their lumbar bones developed in such a way that they started to stand in erect position in grassland. तो जब लैंड गायब हुआ तो ग्रास हुआ, और उनका लंबर मतलब हमारे लोअर जो वर्टिब्रे में रहती है, वर्टिब्रल कॉलम में हमारे सर्विक्स होते हैं, कॉकिक्स होते हैं, सब ऐसे। तो लंबर वर्टिब्रे कमर के पास वो सीधा होना शुरू हो गया, क्योंकि उनको लैंड पे चलना था, फॉरेस्ट पे ऐसे ऐसे झूल झूल के नहीं करना था उनको। And thereby their hands become available for use. तो ऐसे ऐसे चलते थे, वो फ्री हो गया, और ये हाथ अब उनका होगा जान, ये हाथ पहचान बनेगी उनकी। And the first time human like animals, these first human like animals with erect posture which were using their hands have evolved about two, two point five crore ago. पिछले वाला 2 करोड़ साल पहले वही एप में से जो ज-, जो जमीन पे आए थे, जो ग्रास लैंड में आए थे, जिनका हाथ फ्री था, ये बन गए ह्यूमन लाइक दिखने वाले। First human, first human like, first record of human like animal is with, is with us in the form of Ramapithecus ape from East Africa. ये जो पूरा ईस्ट अफ्रीका आप दिख रहे हैं, अफ्रीका में देखो ये साउथ अफ्रीका है, हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पे देखो, सो हम लोग बोलते हैं सोमालिया, आ, ये था हमारा, आ, एक और था केन्या, प-, बुरुंडी, ये सब देखो, ये सब ये वाले हैं। ओके, सो यहाँ से आए थे कौन हमारे रामापिथेकस, उसको नाम दिया। कौन था जो ग्रासलैंड में जिसके हाथ फ्री हो गए थे। और दूसरी बात, जो फर्स्ट ह्यूमन लाइक एप था, एप ही बोल रहे हैं उसको, लेकिन जो फर्स्ट ह्यूमन लाइक है, आज जो ह्यूमन दिख रहा है उसके साथ थोड़ा मैच खाता है, उसका नाम क्या रखा, रामापिथेकस।
ईस्ट अफ्रीका मिला। Afterward, this ape grown up in the size and became more intelligent, and thus ape of South Africa evolved about 40 lakh years. तो यही जो हुआ साउथ अफ्रीका तक पहुंचा और ये क्या हो गया, दिमाग इसके पास ज्यादा आ गया। And the morphology of these human like animals started to appear to be the member of genus Homo. तो ये होमो अभी अलग है, तो ये हमारे होमो जो हम लोग होमो सेपियंस बोलते हैं, तो होमो वाला ह्यूमन जैसा दिखना एकदम कंप्लीटली शुरू हो गए थे। होमो जो जीनस वाले कैरेक्टर इनके पास आया। Okay, and about 20 lakh years ago skilled man you developed. तो होमो ये बना साउथ अफ्रीका में, इसके पहले फर्स्ट ह्यूमन लाइक था, फर्स्ट ह्यूमन लाइक था एकदम पहला। और ह्यूमन लाइक वाले चलेंगे लेकिन होमो नहीं बनेंगे, तो कुछ साल बीते होमो बने ये लोग रियल में होमोजीनस वाले। तो Ramapithecus was the first step that was human like, develop होते गया और इसको पहला होमो बोले आगे चल के, और उसी से स्किल्ड मैन हमारा, देखो ऐसा हीरो ऐसा इंसान है, स्किल्ड मैन है कभी 20 lakh years ago. About 15 lakh years human walking with erect position, सीधा सीधा चलना शुरू हो गया। And it may have existed in China and Indonesia. तो ये लोग यहाँ वहाँ चल, चलना शुरू किए तो चाइना और इंडोनेशिया में शायद से ये हुए रहेंगे। Evolution of upright man continued in direction of developing its brain. अब ये जब सीधा खड़ा हो रहा था तो हमने एक पॉइंट बोला था, ब्रेन बड़ा हो रहा था, इनका ब्रेन डेवलप होता रहा। और जब ब्रेन डेवलप होता रहा for the period, for the period of about 1 lakh years, एक सा एक करोड़ एक लाख साल तक इनका दिमाग बढ़ता रहा, सीधा चलते रहे। And meanwhile it discovered the fire. और यही सब जब बॉडी में चेंजेस आ रहे थे इसके, जब इरेक्ट पोजीशन में चलना शुरू हुआ, स्किल्ड मैन आया, स्किल्ड मैन और ज़्यादा माइग्रेट किए यहाँ वहाँ, और वो कहाँ पे मिले होंगे, अफ्रीका या अरे हमारे चाइना में भी कुछ लोग गए थे एप लाइक, और हमारे इंडोनेशिया में, तो पहला एविडेंस वहाँ से मिला अभी तक हम लोग को। और वही मैन आगे चल के हम लोग को क्या, उस टाइम जब बॉडी में चेंजेस आ रहे थे तो उस टाइम उसको फायर मिल गया। And brain of 50,000 years old man had been sufficiently evolved to the next, और ये एकदम बढ़िया इवॉल्व हो चुका था that it could be considered as the member of the class wise man, that is Homo sapiens. कितने साल पहले बोले, 50,000 साल पहले जो इंसान था, अब उसका दिमाग इतना बढ़िया था उसको होमो सेपियंस बोल सकते थे। तो first Homo sapiens was discovered during the 50,000, आज से 50,000 साल पहले। दैट्स इट, होमो सेपियंस खत्म। Neanderthal can be considered the first example of wise man. तो उसमें भी जो 50,000 साल वाले जो डेवलप हुए थे तो उसका नाम क्या रखे, निएंडरथल। और फर्स्ट ह्यूमन लाइक जो एप दिखा था रामापिथेकस। उसके बाद हमारा कौन आएंगे, वो होमो बनेगा, होमो होमोजीनस जैसा दिखते जाएगा और उससे स्किल्ड मैन आएगा। ओके, और पचास हजार साल पहले थोड़ा ह्यूमन जैसा ब्रेन वाला कोई इंसान दिखा, उसको बोले पहला क्या हो सकता है, निएंडरथल मैन हो सकता है हमारा, wise man. And Cro Magnon have evolved about fifty thousand, ये दोनों साथ ही में थे और क्रो मैग्नन भी उसी टाइम पे। कौन? निएंडरथल पहला रहा होगा और उसमें थोड़े से चेंजेस रहे होंगे, तो वो कौन रहा होगा, हमारा क्रो मैग्नन। और इसी के बीच में पूरे वर्ल्ड में डिबेट है भैया, यूरोप वाला पहला सौ, जैसे अफ्रीका और यूरोप के बीच में बातें चलती है दोस्तों कि कौन ज़्यादा तेज है, क्रो मैग्नन तेज है कि निएंडरथल है। ये सब टॉपिक आपके लिए कभी सर्च करना, इसमें क्या प्राइड लेते हैं निएंडरथल वाले, क्रो मैग्नन वाले। दैट्स इट फॉर द, ये हमारा टॉपिक हो चुका है दोस्तों। नेक्स्ट कौन सा लें?